ध्यान से सुनोगे मैं क्या कह रहा हूँ। लेसन, ये जो चीज अभी हम पढ़ने जा रहे हैं ना, बुलियन अलजेब्रा और Logic Gate, ये तुम्हारा ट्वेल्थ क्लास का फिजिक्स में भी है और jac board में ये आठ मार्क्स के आ रहे होंगे। तुम इसमें आठ में आठ पूरा पूरा स्कोर कर सकते हो। बात को समझो मैं क्या बोल रहा हूँ। एक सिंगल पूरा का पूरा ये क्लास करके, बस ये पूरा क्लास को एंड तक करना अच्छे तरीके से, ठीक है। बहुत ही इजी है और मैं कह रहा हूं कि एक चैप्टर तुम्हारा और स्ट्रांग हो जाएगा फिजिक्स में अगर तुम इसको ठीक से करते हो तो, राइट। बहुत इजी है, मैंने कहा बहुत ही ज्यादा इजी है, ओके। सो एकदम ध्यान से बस सारी चीजों को देखते जाओगे, है ना। स्मार्ट तरीके से हम लोग यहाँ पे खत्म कर रहे होंगे। मैं सिर्फ यहाँ पे थ्योरी नहीं बल्कि आपको प्रैक्टिकल भी करवाऊंगा, बिल्कुल। आ, ये एप्लीकेशन पे हम लोग प्रैक्टिकली सर्किट को ड्रॉ करके उसका आउटपुट वगैरह भी देख रहे होंगे, तो मजा आ जाएगा। बात समझ आ गया? मैंने कहा मजा आ जाएगा, राइट। इससे पहले मैं मीटिंग को लॉक करना चाहूंगा, मैं नहीं चाहूंगा कि अब बीच में कोई आ करके ज्वाइन करने का ट्राई करे, ठीक है। उसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे। चलो अब कोई लीव मत करना, अदरवाइज ज्वाइन नहीं कर पाओगे, ठीक है। वेल, तो स्टार्ट करते हैं। मैंने कहा स्टार्ट करते हैं, ठीक है, बढ़िया से देखते जाओगे। लिसन, बेसिकली जो Logic Gate है हमारे पास, मैंने कहा बेसिकली जो हमारे पास Logic Gate है जिनके बारे में हमें पढ़ना है, ठीक है, वो क्या क्या है जरा ध्यान से सुनेंगे। मैं बार बार कह रहा हूं कि थोड़ा पैसेंस रखना, बहुत ही ईजी है, हर चीज आपको समझ में आएंगे। मैंने कहा हर चीज आपको समझ में आएंगे। तो जितने तरह के Logic Gate हमारे पास हैं वो है, ध्यान से सुनो, मैं बार बार कह रहा हूं, वो है पहला आपको पता होना चाहिए AND Gate है, मैंने कहा AND Gate है। दूसरा जो है वो है हमारा OR Gate। साथ साथ में मैं आपको बोल रहा हूं कि हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी अभी करने वाले हैं, ठीक है, तो तुम्हें हलवा लगेगा, कॉन्फिडेंट आएगा, ओके। तीसरा जो है वो है हमारा NOT Gate, हाँ मैंने कहा NOT Gate, ओके। उसके बाद जो हमारा चौथा है वो है XOR, हाँ मैंने कहा XOR Gate। और जो पांचवा है वो है हमारा XNOR Gate। हालांकि इसके अलावे दो OR Gate हमारे पास हो रहे होते हैं, ठीक है, और वो जो है वो है NAND Gate, हाँ मैंने कहा NAND Gate, और मैं कह सकता हूँ NOR Gate, right, NOR Gate। ये नैंड को आप अगर ऐसे लिखोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, N capital A N D. देखो मैं बार बार कह रहा हूँ कि ये चीज़ें क्या है नहीं है ये हम लोग धीरे धीरे समझ जाएंगे। मैंने कहा धीरे धीरे समझ जाएंगे, ठीक है, अकबकाना नहीं है, एकदम पैसेंस रखो, बस सारी चीज़ें समझ में आएंगे। बस ये समझ लो कि हमारे पास इतने तरह के Logic Gate है, क्योंकि हम लोग स्मार्ट तरीके से चीज़ों को खत्म करना चाह रहे हैं। AND Gate, OR Gate, NOT, XOR, XNOR, NAND, NOR, ठीक है, इतने तरह के गेट हमारे पास हैं।
एक एक करके पूरा डिटेल में पढ़ते हैं, ध्यान से सुनना, ठीक है, ध्यान से सुनना। सबसे पहले जो हम पढ़ने जा रहे हैं, मैंने कहा जो सबसे पहले हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो है हमारा AND Gate, ठीक है। मैंने क्या कहा, सबसे पहले जो गेट हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो है हमारा एंड, AND Gate, ठीक है। सबसे पहली बात कि AND Gate दिखता कैसे है। हाँ, मैंने कहा कि AND Gate कैसा दिखता है, लिसन, बहुत ही अच्छे तरीके से समझना। AND Gate एक्चुअली में दिखने में कुछ इस प्रकार से दिख रहा होता है। AND Gate दिखने में कुछ इस प्रकार से दिख रहा होता है। अब बात को जरा बढ़िया से समझोगे, बात को जरा बढ़िया से समझोगे, कोई भी गेट होगा उसमें हम इनपुट दे रहे होंगे और आउटपुट निकल रहा होगा। मैंने क्या कहा, इनपुट दे रहे होंगे, आउटपुट निकल रहा होगा, राइट। तो अब यहां पे एक्चुअली में दो इनपुट और तीन इनपुट तुम्हें पढ़ने हैं। देखो और भी इनपुट हो सकते हैं, बात समझ रहे क्या, बट तुम्हें जो पढ़ना है वो पढ़ना है या तो दो इनपुट, हाँ AND Gate में या तो दो इनपुट या फिर तीन इनपुट। मैं बार बार कह रहा हूं कि इससे ज्यादा भी हो सकते हैं, बात समझ रहे क्या, बिल्कुल हो सकते हैं, बट तुम्हें जो पढ़ना है वो दो और तीन वाला ही पढ़ना है। मैं दो और तीन समझा दूंगा तो बाकी का भी आइडिया खुद लग जाएगा। मैंने कहा बाकी का भी आइडिया खुद लग जाएगा, तो ध्यान से बस सुनो। तो ये दो इनपुट वाला है और यहां पे अब की बार मैं एक और बना रहा हूं, मैटर को समझना, और ये तीन इनपुट वाला है। देखो तीन इनपुट डाल रहे हैं और एक सिंगल आउटपुट निकल रहा होगा, बातें समझ रहे क्या। तो इसमें इनपुट मान लो कि मैंने ए बी लिया हुआ है, इसमें इनपुट मैंने लिया हुआ है ए बी और सी। ध्यान से सुनोगे, अच्छे तरीके से समझोगे, ठीक है। यहां पे ए और बी इनपुट डाल रहे हैं तो आउटपुट जो निकलेगा उसको जो हम रिप्रेजेंट कर रहे होंगे वो हो रहा होगा ए डॉट बी से। तो अब यहां पे लगे हाथ ये भी समझ लो कि ये डॉट क्या चीज है। लोग अलग-अलग बता रहे होते हैं, बट मैं एक ही में लपेटने का कोशिश कर रहा हूं अच्छे तरीके से, राइट, ताकि आप समझ पाओ। तो ए डॉट बी अगर कहीं पे भी लिखा हुआ मिलेगा तो समझ जाना कि ये डॉट जो है वो मेरा क्या है, वो मेरा एंड ऑपरेटर है। तो ये इसका सिंबल है। कई बार एमसीक्यू में ये पूछ ले जाते हैं, बात समझ रहे हैं, तो इस बात को ध्यान रखोगे कि डॉट जो है वो क्या है, एंड ऑपरेटर है। हाँ बिल्कुल, इसको ऑपरेटर बोलते हैं। अभी कैसे सॉल्व होते हैं ये बात हम लोग समझेंगे। हालांकि मैंने सी प्लस प्लस में जब आपको पढ़ा रहा था तो वहां पे भी मैंने आपको लॉजिकल ऑपरेटर पढ़ाए थे और वहां पे भी ये चीज था, but forget about all the things, वो सब भूल जाओ और जब मैं समझा रहा हूं बस वो समझो। हाँ उसी तरीके से अगर मैं यहाँ पे अगर बोलूं कि ए बी सी, और एक बात कि डॉट कई बार नहीं भी लिखते हैं लोग, इसको डायरेक्ट से ऐसे भी लिख देते हैं ए बी, बात को समझना, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल। अब यहाँ पे क्या है, उसी तरीके से मैं लिख सकता हूं A dot B dot C, या फिर मैं सीधे लिख सकता हूं ए बी सी। तो ये बातें आपको अच्छे तरीके से समझ में आने चाहिए।
अब बात यहाँ पे ये है, ध्यान से सुनना, Logic Gate में, Logic Gate में जो काम हो रहे होंगे वो सिर्फ दो चीजों पे काम हो रहा होगा, जीरो वन पे। मैंने क्या कहा? जीरो वन पे काम हो रहा होगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे तुम्हारा स्विच है, तुमने स्विच को ऑन करा तो ऐसे मान के चलो कि वन हो गया और ऑफ करा तो जीरो हो गया। बात समझ रहे क्या? किसी भी चीज का होना बेसिकली वन है और नहीं होना जीरो है, लॉजिक यही है। जैसे मैंने कहा स्कूल जाओगे, तुमने कहा हाँ, वो वन है, स्कूल नहीं जाओगे जीरो है। बात समझ रहे क्या? एग्जाम हो गया, हाँ अगर कहा तो वन है, नहीं कहा तो जीरो है। बात समझ रहे क्या? तो यहाँ पे Logic Gate में हर चीज ट्रू फॉल्स हो रहा होता है। बात को समझो मैं क्या बोल रहा हूँ, यहाँ पे हर चीज जो है वो ट्रू फॉल्स हो रहा होता है। जब ये पूरा चैप्टर पढ़ लोगे तो थोड़ा थोड़ा आइडिया भी लग जाएगा कि इसका रियल लाइफ में भी यूज है। लॉजिक हम रियल लाइफ में भी अप्लाई कर रहे होते हैं। बात समझ रहे क्या? बिल्कुल। तो मैं बस इतना समझाना चाह रहा हूं कि Logic Gate का जो फंडा होता है ना, इसमें सारी की सारी चीजें जो होते हैं बेसिकली वो हमारा जीरो वन हो रहा होता है। बिल्कुल, मैंने कहा जीरो और वन में कहानी चल रहा होता है। जीरो अगर मैं कहीं भी लिखूं अब के बाद तो तुम्हें समझना है फॉल्स, बात समझ रहे क्या? और वन अगर मैं कहीं पे भी लिखूं तो तुम्हें समझना है क्या? ट्रू। मैं ऐसा उम्मीद करता हूं कि ये बातें दिमाग में तुम रखोगे। मैंने कहा जीरो का मतलब फॉल्स और वन का मतलब ट्रू, ये बात दिमाग में हमेशा रखोगे, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जितने भी Logic Gate हैं ये सब जीरो वन में डील कर रहे होंगे, मतलब इनपुट भी हम जीरो वन डालेंगे और आउटपुट भी जीरो वन ही आएगा। बस अब हमें यही सीखना है कि क्या इनपुट डालेंगे तो क्या आउटपुट आएगा। क्या ये बात आपको समझ रहा है? क्या ये बात आपको समझ रहा है कि क्या इनपुट डालने पे क्या आउटपुट आना है? यही बात हमें सीखना है हर एक गेट में। बात समझ रहा है? चलो बहुत ही सही। मैं थोड़ा सा आपको एक लैंग्वेज में आपको बोल रहा हूं, उस लैंग्वेज को दिमाग में रखोगे, क्योंकि ना क्या करते हैं ना लोग कि इसका अलग अलग पढ़ने का ट्राई करते हैं, बट मैं ऐसा नहीं बोलता हूं, आप थोड़ा स्मार्ट तरीके से चीजों को पढ़ो। लेसन ध्यान से सुनना। AND Gate का कहानी याद कर लो। मैंने कहा AND Gate का कहानी याद कर लो कि सारे इनपुट, मैंने कहा सारे इनपुट वन होंगे, सारे इनपुट वन होंगे तभी आउटपुट, मैंने कहा तभी आउटपुट वन आएगा, वन आएगा, अदरवाइज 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 जीरो आएगा। क्या बात बोल दी भैया? हाँ मैंने सही बात बोला है। सारे इनपुट अगर वन होंगे एंड के केस में, सारे इनपुट अगर वन होंगे तभी आउटपुट वन आएगा। क्या ये बात आपको समझ आ रहे हैं? सारे इनपुट वन होंगे तभी आउटपुट वन आएगा, अदरवाइज जीरो आएगा। मतलब, मतलब ये है, मैं एक आपको बस समझा रहा हूं, हालांकि इसका Truth Table हम लोग बनाएंगे, वो Truth Table क्या है मैं आपको समझा रहा हूं, जस्ट वेट। तो बस मैं ये कह रहा हूं, जैसे मान लो कि तीन इनपुट वाला मैंने लिया, ठीक है, मैंने पहला में जीरो डाला, दूसरा में वन और तीसरा में वन, तो आउटपुट क्या आएगा? आंसर है ज़ीरो। आंसर है ज़ीरो। क्यों? क्योंकि भैया ने कहा है कि सारे इनपुट वन होने चाहिए। यहाँ पे जो हम इनपुट डाल रहे होंगे सारे के सारे वन होंगे तभी वन आएगा, कोई एक भी अगर जीरो हुआ ना तो जीरो आ जाएगा। क्या ये बात आपको सुना रहे हैं? क्या ये बात आपको सुना रहे हैं? तो यहाँ पे इस केस में क्या मिलने वाला है? जीरो मिलने वाला है। बातें सुना रहे हैं क्या? कॉम्बिनेशन कुछ और भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल कॉम्बिनेशन ऐसा भी हो सकता है ना कि वन जीरो वन, तो इसमें भी जीरो ही मिलेगा। कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा भी हो सकता है कि पहला को हमने वन रखा, दूसरा को हमने वन रखा और तीसरा को हमने जीरो रखा। बात को समझोगे मैं क्या कहना चाह रहा हूं? मैं ये कहना चाह रहा हूं कि देखो कॉम्बिनेशन कितने बन रहे हैं, कितने पैटर्न बन रहे हैं। मतलब मैंने पहला को जीरो रखा, दूसरे में वन वन डाला, फिर पहला में वन डाला, दूसरे में जीरो डाला और तीसरे में क्या डाला, वन डाला। तो ये अलग अलग इनपुट के जो कॉम्बिनेशन होंगे वो कितना कॉम्बिनेशन हो सकता है। मैंने कहा जैसे ये एक कॉम्बिनेशन हुआ, ये एक कॉम्बिनेशन हुआ, ये कॉम्बिनेशन हुआ, ऐसे कितने कॉम्बिनेशन हो सकते हैं। तो मैं कह रहा हूं ऐसे कितने कॉम्बिनेशन हो सकते हैं। जो कॉम्बिनेशन का जो मैं फार्मूला बता रहा हूं इस केस में जरा ध्यान से सुनेंगे, ये है two to the power n. मैंने क्या कहा? Two to the power n. Matter को एकदम दिमाग में नोट कर लो, मैटर को एकदम दिमाग में नोट कर लो, बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ रहा होगा। अरे बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ रहा होगा, स्क्रीन की ओर बस देखते जाओ। ये एन जो है, मैंने कहा ये जो एन है, ये एन क्या है? ये है एन है तुम्हारा क्या? Number of, number of input, number of input. इसका मतलब ये हुआ भैया कि यहां पे नंबर ऑफ इनपुट तीन है तो दो का पावर तीन मतलब कितना? आठ। आठ कॉम्बिनेशन इसके बनेंगे, ऐसे ऐसे आठ कॉम्बिनेशन होंगे और उन आठों के लिए हमको आउटपुट बताना है। क्या मैं बोल रहा हूं समझ आ रहा है क्या? बिल्कुल समझ आ रहा होगा। यहां पे अगर मैं दो इनपुट अगर मैं बोल रहा हूं, हाँ मैंने कहा अगर दो इनपुट मैं बोल रहा हूं तो दो का पावर दो, एन की जगह पे कितना रखेंगे? दो रखेंगे ना, तो दो का पावर दो कितना? चार हो जाएगा। चार इनपुट कॉम्बिनेशन बनेंगे और उन हर एक के लिए हमें आउटपुट बताना है। बातें समझ आ रही है क्या? बिल्कुल। और ये जो कॉम्बिनेशंस जो होते हैं ना कि ये कॉम्बिनेशन पे ये आउटपुट आएगा, ये कॉम्बिनेशन पे ये आउटपुट आएगा, ये कॉम्बिनेशन पे ये आउटपुट आएगा, इस चीज को एक टेबल में बनाना कहलाता है Truth Table. मैटर आपको समझ में आ गया होगा मैं क्या कहना चाहता हूं। तो चलो हम लोग पहले Truth Table बनाते हैं दो इनपुट वाला के लिए और फिर तीन इनपुट वाला के लिए भी बनाएंगे। बात समझ आ गया? तो फटाफट से बिना देर किए हम लोग दो इनपुट वाला का बनाते हैं Truth Table. ठीक है, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, मजा ही आ जाएगा। राइट, हम लोग बनाने जा रहे हैं क्या? Truth table. Truth table क्या होता है? तो Truth Table बेसिकली एक टेबल होता है जहां पे हम सारे इनपुट कॉम्बिनेशन के लिए आउटपुट लिख रहे होते हैं। समझ में आएगा? बिल्कुल। अरे स्क्रीन की ओर देखो, मजा आ जाएगा। लिसन, बढ़िया से सुनना। तो अभी यहाँ पे truth table for two input, हाँ सबसे पहले हम बनाने जा रहे हैं किसके लिए? फॉर टू इनपुट के लिए, दो इनपुट के लिए। बातें समझ आ रहा है क्या? चलो बहुत ही सही, एक नंबर शानदार। तो दो इनपुट के लिए मैं ऐसा करूंगा, ध्यान से समझोगे मैं क्या बोल रहा हूं, ठीक है। दो इनपुट मान लो कि मैं ए डाल रहा हूं और फिर मैं बी डाल रहा हूं, दो इनपुट में ए और बी ले रहा हूं, तो आउटपुट जो आएगा वो क्या आएगा? मैंने कहा था ना कि ए बी या ए डॉट बी लिख सकते हैं, क्योंकि एंड का मैं Truth Table बना रहा हूं, AND Gate का मैं Truth Table बना रहा हूं दो इनपुट के लिए। ध्यान से सुनो, एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं, एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं कि AND Gate का Truth Table बनाओ, AND Gate का Truth Table बनाओ। अगर वो बोल दिया कि दो इनपुट या तीन इनपुट, तब तो फिर दो इनपुट या तीन इनपुट बना लिया, बनाने हैं। और अगर वो कुछ ऐसा नहीं बोल रहा है तो सिंपली दो इनपुट का बना के निकल जाना है। तो ये Truth Table बनाने के लिए आता है, पॉइंट को माइंड में नोट करा जाए, बहुत ईजी है क्योंकि मैंने जो गाना बस बताया है वो गाना आपको गाने हैं और सब जगह पे काम आसान हो जाएगा। लिसन, भैया ने कहा है कि टोटल कॉम्बिनेशन कितने होंगे, जल्दी बताओ टोटल कॉम्बिनेशन कितने होंगे दो इनपुट के लिए। दो का पावर दो बोले तो कितना, चार। मैटर समझ गया, बिल्कुल चार कॉम्बिनेशन होने हैं। अब वो चार कॉम्बिनेशन भी मैं लिखने का तरीका बता देता हूं, बहुत ही आसान है और आज के बाद दिमाग में छप ही जाएगा। मैं कह रहा हूं बार बार कि ये फिजिक्स में भी है, ट्वेल्थ क्लास का बात समझ गया, तो वहां पे भी ये हेल्प कर रहा होगा, क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। तो यहाँ पे कहानी ये है, यहाँ पे कहानी ये है कि चार कॉम्बिनेशन वो कैसे बना रहे होंगे, तो लिसन ध्यान से सुनोगे। ए में क्या करोगे, चार होता है ना, चार कॉम्बिनेशन मैंने बोला तो चार का आधा करो कितना, दो दो, तो दो जीरो दो वन, दो जीरो दो वन। और उसके बाद हम बी में क्या करेंगे, अब दो का आधा कर दो कितना हो गया एक, तो एक जीरो एक वन। याद रख लो मैं क्या बोल रहा हूं, पहले दो जीरो दो वन फिर एक जीरो एक वन, राइट सेट। तो ये कॉम्बिनेशन बन सकता है। अरे ध्यान से सुनो, मजा ही आ जाएगा, ध्यान से सुनो मजा आ जाएगा। स्क्रीन की ओर देखो, इनपुट हम ये डाल सकते हैं कि पहला में जीरो दूसरा में जीरो, हाँ जी बिल्कुल, हम इनपुट ये डाल सकते हैं कि पहला में जीरो दूसरा में जीरो। इनपुट ये डाल सकते हैं कि पहला में जीरो दूसरा में वन, जीरो वन। ये भी डाल सकते हैं कि वन जीरो, हाँ पहला में वन दूसरा में जीरो। ये भी हो सकता है कि पहला में वन दूसरे में वन। तो इसके अलावा और कोई कॉम्बिनेशन नहीं बनेगा। मैं यही बात आपको समझा रहा था, इसके अलावा और कोई कॉम्बिनेशन नहीं बनेगा क्योंकि इनपुट तो डालने हैं जीरो वन, कॉम्बिनेशन इतना ही सिर्फ बनेगा, और कोई कॉम्बिनेशन पॉसिबल नहीं है, और कोई कॉम्बिनेशन पॉसिबल नहीं है। आपको समझ में आ रहा होगा कि क्यों हमने ये Truth Table बनाया है। चलो अब हम उन अलग अलग केस के लिए आउटपुट बताते हैं। जैसे मान लो कि मैंने पहला में जीरो डाला है, दूसरे में जीरो डाला है, तो क्या आएगा आउटपुट? भैया ने कह रखा है कि सारे वैल्यू वन होंगे ना, अरे सारे वैल्यू वन होंगे ना तभी वन आएगा, अदरवाइज जीरो होगा। तो ये तो जीरो हो जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा जल्दी बताओ, ये भी क्या हो जाएगा जल्दी बताओ, ये भी जीरो हो जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा, और ये जो होगा वो कितना होगा वन होगा। क्यों? क्योंकि सारे वन है, सारे इनपुट अगर वन होंगे तो आउटपुट वन आएगा। मैं उम्मीद करता हूं कि मजा आ गया होगा, मैं उम्मीद करता हूं कि मजा ही आ गया होगा। चलो बहुत ही सही, एक नंबर फर्स्ट क्लास। अब हम लोग यहाँ पे तीन इनपुट के लिए देखते हैं। मैंने कहा यहाँ पे तीन इनपुट के लिए हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो four four three input, four three input, तीन इनपुट के लिए। जरा बात को ध्यान से समझेंगे, दो इनपुट के लिए था, ये तीन इनपुट के लिए। मैं बार बार कह रहा हूं कि अगर वो बोलेगा कि Truth Table बनाओ AND Gate का तीन इनपुट के लिए, तब यही बनाना है। और अगर सिर्फ बोला कि Truth Table बनाओ AND Gate के लिए, तो हम दो इनपुट बना के निकल जाएंगे दो इनपुट के लिए। और अगर क्वेश्चन में बोल दिया कि दो इनपुट के लिए बनाना है तब तो फिर वही बनाना है। समझ में आ गया क्या? तो क्वेश्चन पे डिपेंड करेगा क्वेश्चन क्या बोल रहा है। मैं बार बार कह रहा हूं कि सिर्फ अगर बोले कि Truth Table बनाओ AND Gate का, तो हम दो इनपुट के लिए बनाएंगे। और अगर वो बोल रहा है कि तीन इनपुट वाला बनाओ, तब हम जाकर के ये तीन इनपुट वाला बनाएंगे। समझ में आ गया? तो ये बात है आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है। एक मिनट, ओके, वॉइस क्लियर है? कंफर्म करोगे फटाफट से, वॉइस क्लियर है क्या? कोई माइक ऑन करके बताओ।
हाँ हाँ भैया।
जी भैया।
ओके फाइन। सो मैं ये कह रहा हूँ बेसिकली कि अब हम लोग तीन इनपुट के लिए, तीन इनपुट के लिए अब हम Truth Table बनाने जा रहे हैं और बहुत ही आसान है। मैंने कहा बहुत ही आसान है, ध्यान से सुनोगे, ध्यान से सुनोगे मजा ही आ जाएगा। मैंने कहा मजा ही आ जाएगा। लिसन लिसन अच्छे तरीके से, ठीक है। मैंने कहा अच्छे तरीके से। तीन इनपुट क्या क्या डाल रहे हैं? ए बी सी। हाँ ए, मैंने कहा ए डाल रहे हैं, फिर क्या डाल रहे हैं? बी, और फिर एक इनपुट को हम क्या मान ले रहे हैं? सी। आउटपुट जाएगा वो क्या आएगा जल्दी बताओ? ए बी सी। समझ में आ रहे होंगे, मैं उम्मीद करता हूँ। समझ में आ रहे होंगे, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ, ठीक है। अब फटाफट से तुम लिख दोगे। देखो मैं एक को बहुत डिटेल बता रहा हूँ, बाकी को तुमको खुद करना है। अभी देखो ना मजा आ जाएगा। सुनो, तीन इनपुट कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे? दो का पावर तीन, कितना? आठ कॉम्बिनेशन बनेंगे। ऐसे ऐसे, अरे देखो ना, ऐसा ऐसा कितना बनेगा? आठ कॉम्बिनेशन बनेगा। भैया ने ट्रिक बता रखा है, आठ का आधा करो कितना? चार। तो पहले चार जीरो चार वन, चार चार का अल्टरनेट चलेगा, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, हाँ हाँ। उसका चार का आधा करो कितना हो गया? दो, दो जीरो दो वन, दो जीरो दो वन, दो जीरो दो वन। उसके बाद, उसके बाद दो का फिर आधा करो एक, एक जीरो एक वन का अल्टरनेट चलेगा, zero one zero one, zero one zero one. अरे देखो ना, अरे स्क्रीन की ओर देखो, मजा ही आ जाएगा, मजा आ जाएगा, बढ़िया से देखो, समझ में आ रहा होगा। अब इसका आउटपुट बताना है। भैया ने एक गाना बताया, AND Gate का हम Truth Table बना रहे हैं। अरे ये किसका है? AND Gate का। ए बी सी लिखा हुआ है ना यहाँ पे, जब मैंने कहा था कि डॉट या ऐसे डायरेक्ट लिखा हुआ है तो समझ जाना कि ये चीजें AND Gate का है। अब मैं क्या बोल रहा हूं, AND Gate का आउटपुट हम कैसे देते हैं? सारे वैल्यू वन होंगे तभी वन आएगा। इसका मतलब ये हुआ एक भी अगर जीरो है तो जीरो आ जाने हैं, तब फिर तो तुम अपने से लिख ही लोगे। ये क्या होगा? जीरो। ये भी क्या होगा? जीरो। ये भी क्या होगा? जीरो। वन किसमें होगा? वन किसमें होगा बताओ जल्दी फटाक से देख करके। वन सिर्फ इसमें होगा। क्या ये बात समझ आ रहा है? बाकी सब में जीरो होगा। बात समझ आ रहा है क्या? बहुत ही सही, उम्दा, एक नंबर फर्स्ट क्लास, एक नंबर फर्स्ट क्लास। चीजें आपको समझ आ रहे हैं कि ये कैसे करने, काफी आसान था। मैंने कहा काफी आसान था। बात समझ आ रही है क्या? बिल्कुल। चलो अब मैं ये बात आपको बता दिया हूं, अब मैं आगे सिर्फ ये गाना बताऊंगा हर एक टेबल का, ठीक है। और ये तो आप अपने आप कंप्लीट करोगे। बात समझ आ रहा है क्या? वो आपका टास्क रहेगा, आपको थोड़ा पेन पेपर चलाना है, ठीक है। वेल, ये हमारा AND Gate का भी फंडा क्लियर है। आगे हम लोग अभी देख रहे हैं कि क्वेश्चन क्या आ रहा होगा नहीं आ रहा होगा। एक क्वेश्चन अभी तक में ये बनता है, सिंपली बोलेगा कि Truth Table ड्रॉ करो, Truth Table ड्रॉ करो AND Gate का। अगर वो बोला कि तीन इनपुट के लिए तब ये बनाना है, नहीं तो फिर यही बनाना है। बात समझ रहा है क्या? बिल्कुल। तो एक क्वेश्चन ये हमारा यहां से बनता है इस स्लाइड से। ओके, दिमाग में रखते जाना कि क्या एग्जाम में आ भी रहे होंगे। मैं जितना बोल रहा हूं बस उससे बाहर कुछ नहीं आएगा। मैं कह रहा हूं ना, उससे बाहर कुछ नहीं आएगा, राइट। एक क्वेश्चन कई बार ये भी पूछ देता है एमसीक्यू में कि एंड ऑपरेटर कौन है, तो ये डॉट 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 जो है वो एंड ऑपरेटर है, ठीक है। वेल, बहुत ही सही, मैंने कहा बहुत ही सही, उम्दा, एक नंबर फर्स्ट क्लास। चलिए आगे देखते हैं और दूसरे गेट को हम लोग समझते हैं फटाफट से, ठीक है। मैंने कहा दूसरे गेट को हम लोग समझते हैं फटाफट से। चलो तो दूसरा गेट जो है हमारा है, मैंने कहा दूसरा जो हमारा गेट है वो है हमारा OR Gate. हाँ मैंने क्या कहा? OR Gate. ये OR Gate दिखता है कैसे भैया? हाँ OR Gate कैसे दिखता है? अगेन दो इनपुट वाला भी और तीन इनपुट वाला भी। मैं कह रहा हूं ना कि हमें दो इनपुट और तीन इनपुट वाला ही पढ़ना है। जो OR Gate दिखता है ना वो कुछ इस प्रकार से दिखता है। समझो मैं क्या बोल रहा हूं। OR Gate जो दिखता है वो कुछ इस प्रकार से दिखता है। अच्छा मैं OR Gate पढ़ाऊं उससे पहले मैं थोड़ा सा यार प्रैक्टिकली करवाना चाहूंगा चीजों को। देखो ध्यान से सुनना, ये AND Gate है ना, ये AND Gate है ना, मैं अभी इसका थोड़ा सा प्रैक्टिकल आपको दिखाना चाहूंगा और एकदम ध्यान से देखना। मैं कह रहा हूं एकदम ध्यान से देखना, ठीक है। लिसन, यहां पे अगर तुम देखोगे तो ये रहा AND Gate, मैं यहां से AND Gate उठा के लगा दिया। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? हाँ जी बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। ये AND Gate को मैंने उठा के लगा दिया। आउटपुट में मैं एक बल्ब लगा रहा हूं। हाँ मैंने कहा कि आउटपुट में मैं एक बल्ब लगा रहा हूं, तो मैंने यहाँ पे एक एलईडी कनेक्ट कर दिया इस तरीके से, ठीक है। वेल इनपुट में मैं दो स्विच लगा रहा हूं, ठीक है। एक्चुअली में वो स्विच नहीं, वो टॉगलर है, उसको टॉगल करना बोलते हैं, ठीक है। ऑन ऑफ जीरो वन ऐसे इनपुट डालना। तो मैं यहाँ पे दो टॉगलर लगा रहा हूं, ध्यान से देखोगे, ठीक है। ये दो टॉगलर मैं लगा लेता हूं, एक लगाया मैंने, एक और इनपुट मैं लगा लेता हूं। मैं दो इनपुट के लिए भी आपको बता रहा हूं, ठीक है। वेल अब इसको मैं कनेक्ट करूंगा, मैं यहां से पकड़ा इसको और फिर मैंने इसको कनेक्ट कर दिया। बढ़िया, अति सुंदर, अति सुंदर, ठीक है। चलो ये हो गया अभी। अब मैं इसको स्टार्ट करने जा रहा हूं, पूरा बात को ध्यान से समझेंगे, पूरा बात को ध्यान से सुनेंगे, मजा आ जाएगा। मैंने कहा मजा आ जाएगा, लिसन बढ़िया से समझोगे। अरे इधर देखो स्क्रीन की ओर, स्क्रीन की ओर देखो मैं क्या बोल रहा हूं। मैंने अभी क्या बताया था, ऐसा मान के चलो कि जब स्विच ऑन करेंगे तो वन होगा, स्विच अभी जीरो है बेसिकली, ठीक है, दोनों में भी जीरो जीरो है। एंड में क्या है कि दोनों वन होगा तभी वन आएगा। अब बात को समझो मैं क्या बोल रहा हूं। बल्ब का वन होना मतलब वैल्यू वन होना, आउटपुट वन होना मतलब बल्ब ऑन हो जाएगा। मैं फिर से बोल रहा हूं, ध्यान से सुनोगे, बल्ब अगर ऑन हो गया ना तो समझ आना कि आउटपुट में वन जा रहा है, और बल्ब अगर ऑफ है तो वैल्यू समझ लो जीरो जा रहा है। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? बहुत अच्छे तरीके से ध्यान से सुनोगे। लिसन, अभी एक मैंने इसको देखो, एक मैंने स्विच ऑन कर दिया है, मतलब यहां से कितना जा रहा है वन, और इनपुट अभी क्या है जीरो, ये दूसरा क्या है जीरो है ना जी। तो वन और जीरो क्या होता है, वन एंड जीरो क्या होता है, जीरो होता है, इसीलिए एलईडी ऑन नहीं हुआ है। बात समझ आ रही है? अब अगर मैं दोनों वन कर दूं, दैट्स इट, मैटर समझ आ रहा है? तो कभी भी अगर आपको ऐसे लॉजिक लगाना है कहीं पे भी कि दोनों कंडीशन के ट्रू होने पर ये होना चाहिए, तो बेसिकली वहां पे जो लगा रहे हो वो तुम कौन सा लॉजिक लगा रहे हो, एंड लगा रहे हो। ये डेली लाइफ से थोड़ा थोड़ा रिलेट कर पा रहे होगे। बात समझ आ रही है? बिल्कुल। तो ये बातें हमें समझाना चाहिए। अब मैं पहला जीरो कर दिया, दूसरा वन, तो भी देखो ये जीरो है, दोनों वन होंगे तभी ये वन होने हैं। अगर मैंने दोनों जीरो कर दिया तो भी जीरो है। बात समझ आ रही है? तो देखो वो सारा कॉम्बिनेशन जो था ना वो हमने चेक कर लिया। क्या ये बात आपको समझ आ गया? मजे से जल्दी बताओगे क्या ये बात आपको मजे से समझ आ गया? जल्दी से कंफर्म करोगे फटाफट से चैट में, फटाफट। क्या क्लियर है सब कुछ? क्लियर है सब कुछ? जल्दी से बताना। क्लियर है सब कुछ? जल्दी से बताना, जल्दी से बताना। क्लियर है सब कुछ? क्लियर है सब कुछ?
चलो आई होप कि हर चीज यहाँ पे तुम बढ़िया तरीके से समझ पा रहे होगे। हाँ मैंने कहा कि हर चीज को तुम बढ़िया तरीके से समझ पा रहे होगे, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ, ठीक है। वेल, चलो अब आगे देखते हैं। मैं ये सबसे लास्ट में मैं आपको सारा सारा दिखाऊँगा, ठीक है। मैं बस एक आपको फील करवा दिया, इसी तरीके से मैं और को भी सारे गेट जितने भी गेट है ना बस सबको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ठीक है। आप टेंशन ना लो। चलो इधर पहले पढ़ लेते हैं फटाफट से, जल्दी खत्म होगा ऐसे। तो अब हम लोग, मैंने कहा अब हम लोग जो दूसरा समझने वाले हैं वो है OR Gate को। जैसे मैंने एन को बताया ना, उसी तरीके से वहाँ पे OR Gate भी था। समझ में आ रहा है क्या OR Gate में कैसे लॉजिक काम करता है, जरा ध्यान से सुनेंगे। ये हमारा OR Gate है दो इनपुट के लिए, ए और बी। आउटपुट जो यहाँ पे हम रिप्रेजेंट करते हैं वो ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, ए प्लस बी। हाँ बिल्कुल, इस बात को दिमाग में नोट करा जाए। ये जो प्लस है ये क्या है, और ऑपरेटर है। क्या ये बातें आपको याद रहेंगे? बिल्कुल याद रहना चाहिए, बिल्कुल याद रहना चाहिए। ये जो प्लस है हमारा ये क्या है, और ऑपरेटर है, ठीक है। वेल, एक नंबर फर्स्ट क्लास भैया। अब यहाँ पे मैं तीन इनपुट के लिए बात करता हूं, मैं यहाँ पे तीन इनपुट के लिए बात करता हूं। तो यहाँ पे ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं। ये भी हमारा और ही है, OR Gate ही है, बट यहाँ पे तीन इनपुट होंगे, एक दो तीन, ए बी सी, ठीक है, A plus B plus C. समझ में आ रहा होगा मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, ठीक है। वेल, इसका कहानी क्या है, इनपुट तो अगेन फिर से वैसा ही डालेंगे, दो इनपुट के लिए चार कॉम्बिनेशन होंगे, और जैसे मैंने बताया था वो चार कॉम्बिनेशन और फिर आठ कॉम्बिनेशन जैसे मैंने बताया था। बस आउटपुट वाला जो कॉलम है वो चेंज हो रहा होगा। कैसे चेंज होगा ये तो बता दो, बस मैं बता रहा हूं, जरा ध्यान से सुनेंगे, मैं बता रहा हूं जरा ध्यान से सुनेंगे, ठीक है, मैं बता रहा हूं जरा ध्यान से सुनेंगे। और एक बात कि जो बार बार क्लास को आ रहे हैं जा रहे हैं, ऐसा ना करें, अब आए तो आए, नहीं तो जाए तो जाए, सीधी बात यही है, ठीक है। वेल सो कहानी यहाँ पे ये है कि इसका आउटपुट कैसे होता है भैया, इसका आउटपुट कैसे निकलता है। इसमें मैं जो कहानी बता रहा हूं उसको जरा ध्यान से सुनोगे, ध्यान से सुनना। कोई एक, हाँ हाँ, कोई एक भी इनपुट, मैंने कहा कोई एक भी इनपुट यदि, कोई एक भी इनपुट यदि वन हो, वन हो तो आउटपुट, तो आउटपुट वन आएगा। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? कोई एक भी वैल्यू अगर वन आया, हाँ हाँ, कोई एक भी वैल्यू अगर कोई तीनों में से कोई एक स्विच, कोई भी एक स्विच ऑन हुआ, तीनों में से कोई भी एक स्विच ऑन हुआ तो यहाँ पे एलईडी ऑन हो जाएगा। बात समझ में क्या बोल रहा हूँ? बिल्कुल, तीनों में से कोई एक भी वैल्यू अगर वन डाले ना तो यहाँ पे वन आ जाएगा। हाँ, सब जीरो होंगे तभी जीरो आएगा इसमें। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? इसमें भी वही कहानी है, दोनों में से कोई एक भी अगर वन रहा, दोनों में से कोई एक भी अगर वन रहा तो आउटपुट क्या आएगा? वन आएगा।
अभी जो हम लोग कनेक्ट कर रहे थे ना, अगर हम यहाँ पे आ, ये लिए होते और लिए होते बात हमारे के एंड के जगह पे, तो जैसे दो स्विच हम लगाए थे ना, तो दोनों में से कोई एक भी अगर ऑन करते ना तो यहाँ पे एलईडी ऑन हो जाता। समझ पा रहे हो? बढ़िया से समझ पा रहे होगे, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ, ठीक है। एक नंबर फर्स्ट क्लास भैया, समझ में आ रहा है, मस्त, एक नंबर, कोई दिक्कत ही नहीं है, कोई दिक्कत ही नहीं है। चलिए बहुत ही सही, बहुत ही सही, उम्दा, एक नंबर फर्स्ट क्लास। तो फिर इसका Truth Table बनाए फटाफट से, Truth Table बनाए फटाफट से। भैया अब आप मत बना दो, हम भी बना सकते हैं, ये बात तुमको फील आ रहा होगा। कैसे? ऐसे फटाफट से कर देते हैं, दो इनपुट के लिए, दो इनपुट के लिए फटाफट से ए और बी। भैया इनपुट कॉम्बिनेशन तो वही होगा जो आपने बना रखा है, यहाँ पे लिखने का तरीका बस ए प्लस बी हो जाएगा। इनपुट कॉम्बिनेशन क्या होगा, दो इनपुट के लिए चार कॉम्बिनेशन, दो इनपुट के लिए चार कॉम्बिनेशन, तो दो जीरो दो वन जीरो वन जीरो वन। भैया ने कह रखा है कोई एक भी अगर वन होगा तो वन आएगा। भैया यहाँ पे दोनों जीरो है ना, तो फिर जीरो आना है। एक भी वन है, हाँ है, तो वन आएगा। एक भी वन है, हाँ है ना, ये देखो पहला वाला वन है तो वन आएगा। एक भी वन है भाई, यहाँ पे दोनों वन है तो फिर वन आने हैं, बात समझ रही है। कोई एक भी वैल्यू यदि वन हुआ तो आउटपुट वन आएगा। ये बातें बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ। एक नंबर फर्स्ट क्लास, किसी को भी कोई दिक्कत नहीं जाना चाहिए। आठ नंबर पक्के आपके आने वाले हैं, मैंने कहा आठ में से आठ आने वाले, एक नंबर भी इधर से उधर हिलने वाला नहीं है। बात समझ रहे क्या? श्योर, आठ में आठ, राइट। बस पूरे बात को अच्छे तरीके से समझते जाओ। तो ये हो गया, ये हो गया हमारा दो इनपुट के लिए। तीन इनपुट के लिए तो तुम बना लोगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। तीन इनपुट के लिए भैया हम खुद बना लेंगे, तीन इनपुट के लिए हम खुद बना लेंगे। बस आप थोड़ा सा हिंट कर दो, मैं बोलूंगा वो भी जरूरी नहीं है, मैंने पिछले कर, पीछे, पीछे कर दिया था। ये A plus B plus C, ठीक है। वेल कैसे करेंगे जी, एक दो तीन चार, चार पहले चार जीरो फिर चार वन, एक दो तीन चार, ये कर रहे थे ना कॉम्बिनेशन, तो यही होने हैं कॉम्बिनेशन, हर जगह पे यही होने हैं। फिर क्या हो जाएगा जल्दी बताओ, दो जीरो दो वन, राइट, दो जीरो दो वन। और आप ना जरा ये जरूर बनाना, ठीक है, ऐसे ऐसे करके, मैं नहीं बना रहा हूँ बट आप जरूर बनाओगे। उसके बाद क्या होगा, दो जीरो दो वन हो गया, फिर एक जीरो एक वन का अल्टरनेट चलेगा, जीरो वन जीरो वन, इस तरीके से कर लोगे। आउटपुट कैसे लिखेंगे भैया? आउटपुट में मैंने क्या बताया, तीनों में से कोई एक भी वन होगा, मैंने कहा था ना कि तीनों में से या दोनों में से जो भी जितने इनपुट देंगे उस पर कोई एक भी वैल्यू अगर वन हुआ, कोई एक भी वैल्यू अगर वन हुआ तो आउटपुट क्या आएगा, वन आएगा। यहाँ पे तो सब जीरो है तो जीरो आएंगे। यहाँ पे एक भी वैल्यू वन है, हाँ हाँ है, तो यहाँ पे वन आएगा। बात समझ रही है? एक से ज्यादा भी वन हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, उसमें भी वन ही आएगा। कम से कम एक भी वैल्यू अगर वन हुआ, मतलब सीधी बात ये समझ लो, सारे वैल्यू जीरो होंगे तभी जीरो आएगा इसमें। बात समझ रहे हैं? बिल्कुल। इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ, मन में जरा बताएंगे, आंसर करेंगे। जैसे मान लो कि मैंने पहला में ए में जीरो डाला, मतलब पहला स्विच मैंने ऑन ऑफ रखा है, दूसरे को मैंने ऑन कर दिया और फिर तीसरे को मैंने ऑफ कर दिया, बात समझ गया, जीरो वन जीरो, इस तरीके से। तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे क्या आएगा बताओ, एलईडी ऑन होगा कि ऑफ होगा? मैंने पहले स्विच को ऑफ कराया, दूसरे को ऑन कराया, तीसरे को ऑफ कराया।
तो आशुतोष माइक ऑन करके बताओ, ये एलईडी जलेगा या नहीं, मतलब ऑन होगा कि नहीं होगा?
चलेगा, ऑन होगा।
जलेगा, क्योंकि एक भी वैल्यू अगर वन है, एक भी स्विच अगर मेरा ऑन है, तो लॉजिक ऐसा है OR Gate का कि वो चीज काम कर रहा होगा। देखो मैं बार बार कह रहा हूं कि मैथ्स में भी यही यूज होता है, मैं बता रहा हूं सच में ये यूज होता है। अगर आपने नहीं देखा है तो प्रोबेबिलिटी वगैरह जब पढ़ोगे ना, प्रोबेबिलिटी अगर आपने पढ़ा होगा तो वहां पे ये बात को आपने फील करा होगा कि एंड और और में क्या कहानी चलता है। टेंथ क्लास का प्रोबेबिलिटी में भी याद करो, याद करो, याद करो मैं क्या बोल रहा हूं। टेंथ क्लास का प्रोबेबिलिटी हम वहां पे पढ़ रहे थे, बावन कार्ड था, एक कार्ड को निकाल रहे थे, इस बात का क्या प्रोबेबिलिटी है कि वो रेड होगा, रेड होगा एंड किंग होगा। तो जब हम लोग एंड बोल देते हैं तो दोनों कंडीशन ट्रू होना चाहिए था, रेड भी और किंग भी, रेड भी और किंग भी, और ऐसा दो ही पत्ते थे। बात समझ रहे क्या? लेकिन जैसे ही कहानी चेंज हो जाता था, बोलता था कि रेड और किंग, हाँ हाँ, और ऑपरेटर की मैं बात कर रहा हूं, और ऑपरेटर की मैं बात कर रहा हूं। जैसे वहां पे रेड और किंग लिखता था तो कहता था कि रेड होगा या किंग होगा, मतलब दोनों में से कोई भी हो तो हम उसको उठा लेंगे। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? तो ये एंड और का लॉजिक जो है ना वो हम डेली लाइफ में यूज करते ही आ रहे हैं, समझ लो बात को, ठीक है। बहुत ही सही, एक नंबर फर्स्ट क्लास, मजा आ रहा होगा, ठीक है। तो अभी इसका हम लोग पूरा पूरा टेबल कंप्लीट कर लेंगे, ये आपकी जिम्मेवारी, आप कर लेना, मैं इसको छोड़ रहा हूं, ठीक है, छोड़ नहीं रहा हूं, आपको समझ में आ गया तो टाइम वेस्ट होगा, बेकार में झूठ मूठ का टाइम वेस्ट नहीं करना है, ओके, बहुत ही सही, ये और समझ गए। चलो अब तीसरा ऑपरेटर को समझते हैं। मैंने कहा तीसरा ऑपरेटर को समझते हैं। तीसरा ऑपरेटर जो है अगेन इसका प्रैक्टिकल मैं दिखा सकता हूँ, मैं लास्ट में ही एक ही बार दिखा दूंगा, ठीक है, सारे का प्रैक्टिकल एक मैंने दिखा दिया तो आपको आइडिया लग गया होगा कि एक्चुअली में वहां पे हाँ ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। वेल फोन में भी बहुत सारे अगर जाकर के आप सर्च मारोगे ना Logic Gate सिमुलेटर आपको मिल जाएंगे एंड्रॉइड एप्लीकेशन, बट जरूरी क्या है समझ में आ रहा है ना, बस उतना ही काफी है, समझो मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। थर्ड जो हमारा है वो है NOT Gate. हाँ हाँ समझना मैं क्या बोल रहा हूँ, NOT Gate ये थोड़ा ना, ये थोड़ा ना अजब तरह का गेट है, इसमें दो इनपुट और तीन इनपुट नहीं, तीन इनपुट नहीं होने, दो इनपुट और तीन इनपुट नहीं होने। इसमें नोट कर लो माइंड में, इसमें ना सिंगल इनपुट होते हैं, मैंने क्या कहा, इसमें सिंगल इनपुट होते हैं ऐसा, ठीक है, सिंगल इनपुट होता है। NOT Gate को इन्वर्टर भी बोलते हैं, इन्वर्ट कर रहा होता है वो। क्या बात कर रहे हो, समझ में नहीं आया, मैं समझा रहा हूं ना, आप टेंशन क्यों ले रहे हो। पहले उसका सिंबल क्या है NOT Gate का वो तो देख लो, OR Gate का सिंबल देख लिया आपने, ये रहा, ठीक है, टू इनपुट थ्री इनपुट। इसमें जो है NOT Gate का सिंबल जो है वो कुछ इस प्रकार से होता है, NOT Gate कुछ इस प्रकार से दिखता है। देखो मैं बार बार कह रहा हूं, बार बार कह रहा हूं, OR Gate का सिंबल बोलेगा तो ये है, ये गेट है, हाँ। और ऑपरेटर जो है उसका सिंबल ये है, प्लस ऑपरेटर गेट, याद रखना, हाँ कंफ्यूज मत करना, ओके, बहुत ही सही। ये NOT Gate है हमारा, ये क्या हमारा NOT Gate. मजे की बात बताता हूँ, सुनोगे ध्यान से। यहाँ पे हम इनपुट दे रहे हैं ए, एक ही इनपुट हम यहाँ पे डालते हैं, एक ही इनपुट हम यहाँ पे डालते हैं, और जो भी इनपुट डालेंगे ना, जो भी इनपुट डालेंगे उसको उल्टा कर देगा। मतलब अगर आपने जीरो डाला तो वन कर देगा, वन डालोगे तो जीरो कर देगा। बात समझ गया? पलट देता है। क्या कर देता है? पलट कर देता है। इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं, जैसे यहाँ पे डॉट से प्लस से इसको रिप्रेजेंट करते हैं कॉम्प्लीमेंट से। तो ए का आउटपुट ए कॉम्प्लीमेंट होगा। अब कई लोग ऐसे लिखते हैं और कई लोग ऐसे लिखते हैं। मैं सजेस्ट करूंगा कि आप ऐसे लिखना, ठीक है, क्योंकि पता नहीं कुछ भी हो सकता है, मतलब दोनों भी लिखा हुआ आपको मिल सकता है, आप दोनों यूज कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, बट कोशिश करना कि अगर हो सकता है तो यही यूज करा जाए, ठीक है। वेल, पर यह भी आपको दिख सकता है तो कंफ्यूज मत करना। इसको बोलते हैं एक कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट बोलते हैं, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट, ओके फाइन। इसका Truth Table कैसे बनेगा? इसका Truth Table कैसे बनेगा भैया? एक सिंगल इनपुट, दो का पावर एक, फार्मूला टू का पावर एन वाला, दो का पावर एक कितना होगा, दो का पावर एक कितना होगा, दो होगा। आसान मतलब दो ही इनपुट कॉम्बिनेशन बनने हैं। अरे यार सही बात तो है, दो ही इनपुट कॉम्बिनेशन बनने, या तो जीरो या तो वन, समझ में आ रहा है क्या? या तो जीरो या तो, या तो वन, यही इनपुट डाल सकते, जीरो वन ही तो डालने हैं हमें, बात समझ रही है? बिल्कुल। तो इसका जो Truth Table बन रहा होगा भैया, इसका जो Truth Table बन रहा होगा, एक इनपुट ए और आउटपुट मेरा क्या है, ए कॉम्प्लीमेंट है, या तो जीरो डालेंगे या वन डालेंगे। अगर जीरो आएगा, जीरो अगर इनपुट डालेंगे तो वन आएगा, वन डालेंगे तो जीरो आएगा। मस्त, एक नंबर, फर्स्ट क्लास। किसी को कोई लफड़ा तो जल्दी से बताओगे, सब लोग कंफर्म करेंगे, सब लोग को समझ आ गया? अंकित क्लियर है? अंकित क्लियर है?
जी भैया सब क्लियर।
आशुतोष सबको समझ आ गया? दिक्कत नहीं जानी चाहिए, ठीक है, ओके फाइन।
हाँ भाई नहीं नहीं।
छोड़ो, क्लियर है? जल्दी से बताओगे।
जी भैया।
ओके ठीक है। गाउसिया समझ में आ रहा है तुम्हें सारी चीजें? सारी चीजें समझ में आ रहे हैं मजे से?
हाँ हाँ भैया।
ओके ठीक है। दिव्यंका सारी चीजें समझ में आ रहा है अच्छे तरीके से?
हाँ भैया।
ओके निशा समझ में आ रहा है सारी चीजें? कंफर्म करोगे फटाफट से।
हाँ भैया।
ओके ठीक है। रितेश, रितेश क्लियर है सब कुछ?
हाँ भैया पूरा। हाँ भैया।
ओके रुकेश, रुकेश समझ में आ रहा है सारी चीजें?
यस भैया।
ओके फाइन, वेरी गुड। बाकी लोग ज्वाइन नहीं किए हुए हैं, रहने दो, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा हमारा ये तीन जो गेट है ना, बेसिकली वो मतलब कह सकते हो कि मतलब ज्यादा यूज होने वाला गेट भी हो रहा होगा, है ना। ये तीन गेट तुम्हें ज्यादा दिखाई दे रहे होंगे, बात को समझ लेना, ठीक है। ये तीन गेट तुम्हें ज्यादा दिखाई दे रहे होंगे। वेट, दो गेट और हैं, मैंने कहा दो गेट और हैं, उसको भी पढ़ लेते हैं। हाँ जी बिल्कुल, उसको भी पढ़ लेते हैं, ठीक है, अच्छे तरीके से सुनोगे। नहीं दो गेट नहीं है, और भी हैं, लेकिन सारे पढ़ लेते हैं ना, चलो ठीक है, मैंने कहा सारे पढ़ लेते हैं। तीन हो गया। चौथा, चौथा जो है, मैं थोड़ा सा वो सीक्वेंस जो था, वो सीक्वेंस जो था उसको मैं पलटना चाहूंगा या उसी सीक्वेंस में चला चाहूंगा, कोई दिक्कत नहीं। चलो एक्सोर में पहले पढ़ा देता हूँ, ठीक है। XOR Gate मैंने उसी तरीके से लिख रखा था।
ये XOR Gate दिखता कैसे है? पहले सारा गेट का आप सिंबल बता रहे हो तो इसका भी बता ही दो। अगेन दो इनपुट तीन इनपुट, बात समझ गया? बहुत ही सही, बहुत ही सही, बहुत ही सही। वेल, पता नहीं क्यों मुझे ऐसा फील आ रहा है ना कि काम करते हैं XOR Gate से पहले हम लोग नैंड नॉर पढ़ लेते हैं, ठीक है, थोड़ा ना सही होगा, ठीक है, मुझे ऐसा लग रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है, सीक्वेंस इधर उधर हो सकता है, राइट। चलो तो मैं आपको NAND Gate पढ़ा देता हूं, NAND Gate में पढ़ा देता हूं। मैं आपको बताना चाहूंगा जरा कि NAND Gate बना कैसे है, जरा ध्यान से सुनना। NAND Gate बना है, चाहे वो दो इनपुट के लिए हो चाहे तीनों के लिए, डजेंट मैटर। चलो मैं दो के लिए ही लेता हूं। तो ना एक्चुअली में क्या है ना कि आप ना AND Gate लगाओ, मैंने क्या कहा, आप एक AND Gate लगाओ और AND Gate का जो आउटपुट आएगा, ध्यान से सुनना, AND Gate का जो आउटपुट आएगा उसके आगे लगा दो एक NOT Gate, मतलब इसका आउटपुट जो है वो इसका इनपुट की तरह काम कर रहा होगा। समझ में आ रहा है ना मैं क्या बोल रहा हूं? बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। तो ये मेरा ए है, ये मेरा बी है, तो इसका आउटपुट क्या आएगा, ए बी आएगा। और अब चूंकि नॉट लगा हुआ है तो ये ए बी इधर जब आएगा तो क्या बन जाएगा, ए बी कॉम्प्लीमेंट। हाँ हाँ, अभी तो हमने बताया था ना आपको, अभी मैंने आपको बताया था जो भी इनपुट डालोगे उसका कॉम्प्लीमेंट बन जाएगा, पूरे का कॉम्प्लीमेंट है ना, ए बी उसका आउटपुट था, उसका कॉम्प्लीमेंट बन जाएगा। अब मैं ये बताना चाहता हूं कि इसी को कंबाइन करके, मैंने कहा इसी को कंबाइन करके एक अलग तरह का गेट ही बना दिया गया, और वो गेट कुछ इस तरीके से दिखता है, जरा ध्यान से सुनोगे, वो गेट जो है कुछ इस तरीके से दिखता है, ये बबल लगाना है यहाँ पे, ठीक है, हाँ जी बिल्कुल, ये कुछ इस तरीके से, देखो जरा ध्यान से मैं क्या बोल रहा हूं, अरे देखो जरा ध्यान से मैं क्या बोल रहा हूं, इसी को कंबाइन करके एक नया तरह का गेट बना दिया गया और इसी का नाम है NAND Gate. मजा आ गया होगा, मजा आ गया होगा, मैं ऐसा उम्मीद करता हूं। एंड के आगे एन लगा हुआ है, मतलब एंड के आगे नॉट लगा हुआ है। समझ में आ रहा है क्या? अरे समझ में आ रहा है क्या? देखो ना, एंड के आगे एन लगा हुआ है, नॉट लगा हुआ है, समझ में आ रहा है? बहुत ही सही, बहुत ही सही। तो ये मेरा ए बी है, तो एंड का आउटपुट बताओ ए बी, और उसका क्या लगा दो, नॉट लगा दो, that's it, that's it, matter समझ में आ गया। चलो तो यहां तक सब कुछ क्लियर हो जाना चाहिए, किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए।
हाँ भैया।
आगे देखते हैं और चीजों को समझते हैं अच्छे तरीके से, राइट। एक बात मैं आगे बढ़ने से पहले बता देना चाहता हूं कि NAND Gate और NOR Gate, ये दो गेट जो है वो यूनिवर्सल गेट है। यूनिवर्सल गेट कहने का मतलब तुम कोई भी कॉम्प्लेक्स बुलियन एक्सप्रेशन को सॉल्व कर सकते हो सिर्फ इन दो गेट की मदद से। अब ये बात ही समझ में नहीं आया होगा कि जब बुलियन एक्सप्रेशन होंगे उसको कैसे ही करेंगे। तो देखो एक एक्सप्रेशन दिया जाएगा, उसको हम लोग सर्किट डिजाइन करेंगे अलग अलग गेट की मदद से। तो वहां पे देखोगे कि AND gate, OR gate, NOT gate सब यूज हो रहा होगा, बात समझ गया। लेकिन अगर हम चाहें तो सिर्फ वो सर्किट, पूरा सर्किट को हम लोग सिर्फ और सिर्फ नैंड और नॉर से भी डिजाइन कर सकते हैं। इसीलिए नैंड और नॉर को यूनिवर्सल गेट बोला जाता है। तो तुम सीधे बात याद रखना कि नैंड और NOR Gate को हम यूनिवर्सल गेट बोलते हैं। बात समझ गया, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। इस चीज को आगे हम लोग देख लेंगे, वेट करो।
तो ये पूरा का पूरा कहानी जो है, ये बात हमने समझ में आया कि यार एक AND Gate के आगे अगर एक NOT Gate लगा हुआ है तो बेसिकली दोनों को कंबाइन करके, दोनों को कंबाइन करके जो नया गेट बन रहा है बेसिकली उसको हम क्या बोल रहे हैं, NAND Gate। तो अब तुम दिमाग में नोट कर लो कि अगर NAND Gate का सिंबल पूछा जाए तो तुम यही बोलोगे, ठीक है, इसी को, है ना, इसीलिए ये मैंने इसका बेसिक बताया कि कैसे कंबाइन हो रहे हैं, राइट, ओके फाइन, एक नंबर फर्स्ट क्लास। तो ये हमारा NAND Gate है, मैं बार बार कह रहा हूँ ये हमारा NAND Gate है। चलो इसका, इसका बनाना है क्या, Truth Table. इसका Truth Table बनाना है, मजा ही आ जाएगा। दो इनपुट के लिए बनाते हैं, तीन इनपुट के लिए भी हो सकता है, मैंने कहा तीन इनपुट के लिए भी हो सकता है, समझ में आ रहा है क्या, बिल्कुल। चलो चलो अच्छे तरीके से देखो, ये ए है मेरा, ये बी है मेरा, ये सी है, है ना, बहुत ही सही। आउटपुट इसका क्या रहा जी भैया, ए बी सी के ऊपर में कॉम्प्लीमेंट, पहले ए बी सी एन का आउटपुट फिर पूरे का कॉम्प्लीमेंट नॉट लग जाएगा, बस हमारे इसीलिए। चलो एक नंबर फर्स्ट क्लास, हमें ये बातें समझ आ रहे हैं, एक नंबर फर्स्ट क्लास हमें ये बातें समझ आ रहे हैं। Truth Table बना देते हैं एकदम मजे से, फटाफट से Truth Table बना देते हैं, क्योंकि क्वेश्चन में पूछा जाता है Truth Table, बात समझ रहे हैं, बनाने के लिए दे देता है, कई बार जैक में पूछ चुका है, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ थोड़ा अलर्ट रहना। जब मैं ये बात बोलूंगा ना कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो उसको फटाक से दिमाग में कैच कर लेना, अच्छा ये चीज हमें सीखना ही है कैसे भी करके, हालांकि सब ईजी है। ओके, बहुत ही सही, बहुत ही सही, उम्दा एक नंबर। चलो बनाए Truth Table मजे से, बनाए Truth Table मजे से, चलो बनाओ भैया। दो इनपुट के लिए, अरे दो इनपुट के लिए, हाँ ए बी। अब कुछ लोग क्या करते हैं ना, पहले ए ए ए बी बना लेते हैं और फिर ए बी का कॉम्प्लीमेंट करते हैं। मैं कह रहा हूं कि कुछ लोग ऐसे करते हैं, पहले ए बी और फिर ए बी का कॉम्प्लीमेंट, मतलब क्या करते हैं मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। जैसे zero zero zero, sorry zero zero one one, ठीक है, जीरो जीरो वन वन, यही कॉम्बिनेशन बनते हैं ना, आपको पता है। इनपुट कॉम्बिनेशन तो वही होगा चाहे किसी भी तरह का गेट हो, दो इनपुट के लिए कॉम्बिनेशन यही होगा। ए अभी मैं क्या जीरो वन जीरो वन, बस हमारा क्या तीन के लिए क्या होगा चार जीरो चार वन, फिर दो जीरो दो वन, फिर एक जीरो एक वन, बस हमारा क्या, बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। लोग क्या करते हैं यहाँ पे नैंड के लिए ऐसा आउटपुट लगाते हैं, पहले जीरो जीरो क्या होगा, पहले एंड का आउटपुट लिख लेते हैं और फिर उसको पलट देते हैं, क्योंकि सही बात है जो एंड का आउटपुट आ रहा होगा उसको फिर पलट देंगे तो हम यहां पहुंच जाएंगे, समझ में आ रहा है? तो मैं ये बात बोल रहा हूं कि यार क्यों ही ये करना, क्यों ही ये करना, आप मत करो, इसको मत बनाने जाओ, बात समझ आ रही है? बिल्कुल आप मत बनाने जाओ। मैं डायरेक्ट से बोलता हूं कि आप डायरेक्ट से सोचो, क्यों नहीं सोच सकते आप। जीरो जीरो का एंड क्या होगा, मैंने कहा एंड सोचो और उसको जस्ट पलट दो, क्योंकि यही बात तो है, एंड का आउटपुट सोचो और उसको जस्ट पलट दो, क्योंकि आगे नॉट लगा हुआ है। तो जीरो जीरो क्या होगा, जीरो होगा। एंड में मैंने क्या बताया, सारो सारे वन होंगे तब वन आएगा, तो जीरो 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 होगा और जीरो को उल्टा कर देंगे कितना आएगा वन। हाँ हाँ, ये जीरो का जीरो को उल्टा वन, ये जीरो का जीरो को उल्टा one, one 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 and one कितना होता है, वन होता है, लेकिन आगे नॉट लगा हुआ उसको पलट देंगे तो कितना हो जाएगा जीरो। कितने लोगों को ये बात मजे से समझ में आया, जल्दी से चैट में दबा के ओके लिख देंगे फटाफट से, जल्दी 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 बताएंगे, समझ में आ रहा है क्या अच्छे से, समझ में आ रहा है क्या अच्छे से? हाँ भैया क्लियर है, जल्दी से, crystal clear, right, okay fine. चलो बहुत ही सही, उम्दा एक नंबर, आठ नंबर मैंने दिलाने का गारंटी लिया है तो वो दिला के छोड़ूंगा, ठीक है। इधर देखो अच्छे तरीके से, क्वेश्चन कुछ भी होगा, मैंने कहा क्वेश्चन कुछ भी होगा, और यही चीज तुम्हें आगे भी पढ़ना है। अगर तुम मान लो कि आगे इंजीनियरिंग करते हो, बीटेक अगर करते हो, तो उसमें एक सब्जेक्ट तुम्हें पढ़ना होता है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स। अगर तुम computer science या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग करते हो तो बात समझ रहे क्या? हाँ जी बिल्कुल, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स एक पूरा का पूरा बुक है, एक सब्जेक्ट ये पूरा पूरा एक सेमेस्टर में पूरा पूरा सब्जेक्ट है, पूरा बुक में ही जीरो वन भरा पड़ा है। बात समझ रहे क्या? हाँ हाँ, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स तुम्हें पढ़ना पड़ता है वहां पे, समझ आ रहा है? तो बहुत ही शानदार चीज है, बहुत ही शानदार चीज है, मजा आ जाएगा, ध्यान से सुनो। तो ये हो गया, ये हो गया। अब इसके बाद, अब इसके बाद राइट, तीन इनपुट के लिए, ये दो इनपुट के लिए था, तीन इनपुट के लिए आपने बना सकते हो, हाँ भी बना सकते हैं, मत बना दो आप, थोड़ा सा बस, ये ए है, ये बी है, ये सी है, और आउटपुट कैसे लिखेंगे, ए बी सी पहले एंड और पूरे में नॉट लगा देंगे। बात समझ रहे क्या? जो भी ए बी सी का आउटपुट आएगा उसको पलट देंगे, इसका मतलब यही है। एंड लगा मतलब पूरे में ऊपर में बार लगा देना, कॉम्प्लीमेंट लगा देना, ठीक है, इसको बोलते हैं एबीसी का कॉम्प्लीमेंट, राइट। तो ऐसे भी लिख सकते हो, और नहीं तो कुछ लोग ऐसे भी लिखते हैं एबीसी का ब्रैकेट डाल के ऊपर में होल ऐसे करके कॉम्प्लीमेंट, ऊपर में डैश। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। अरे मैंने कहा कि इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं और ऐसे लिख सकते हैं, ए बी लिख करके ऊपर में ऐसे कॉम्प्लीमेंट, या फिर इसको भी ऐसे लिख सकते हैं ए बी सी लिख करके ऊपर में ऐसे कॉम्प्लीमेंट। मैटर समझ रहे क्या? तो घबराना मत, नहीं तो सोचोगे यार ये कहाँ से आ गया अभी। ये कर सकते हो, मुझे ऐसा लगता है। तो पहला कॉम्बिनेशन बनता है वो क्या बनता है, जीरो जीरो जीरो, है ना, देख लेना वो सब। और आपको पता है कि जीरो जीरो क्या होता है, जीरो होता है, उसका जस्ट उल्टा। कोई एक भी वैल्यू वन होता है तो एंड में वन आता है और फिर उसको पलट देना है। सॉरी, एंड में क्या है कि सारे वैल्यू वन होंगे, सारे वैल्यू वन होंगे तभी वन आएगा, सारे वैल्यू वन होंगे तभी वन आएगा और उसको जस्ट पलट देना। बात समझ रहे क्या? तो यहाँ पे तो सारे जीरो हैं, तो बेसिकली क्या हो जाएगा, जीरो का उल्टा वन। मैटर समझ रहे क्या? बिल्कुल। लास्ट वाला जो कॉम्बिनेशन था यहाँ पे, जहाँ पे वन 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 आ रहा था, तो एंड में क्या होता है, सारे वन है ना, तो आउटपुट क्या आएगा, वन आएगा। एंड का आउटपुट वन आएगा, हमको उसको पलट देना है क्योंकि एंड के बाद नॉट करने होते हैं। बात समझ गया, एंड के लिए। तो ये बात बस ध्यान रखना, बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बताया कि पहले एंड का आउटपुट निकालो और उसको पलट दो। तो एंड का आउटपुट कितना होगा, वन होगा, और उसको पलट देंगे कितना आएगा, जीरो। मैटर आपको समझ आ गया होगा। इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे अगर मैं पहला भी स्विच ऑन रखूं, दूसरा भी स्विच ऑन रखूं और तीसरा भी स्विच ऑन रखूं, और यहाँ पे अगर मैं अभी एलईडी लगा दूंगा तो ये एलईडी हमारा ऑफ होगा। बातें समझ आ रहा है क्या? बिल्कुल समझ आ रहा होगा, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ। बहुत ही सही, उम्दा, एक नंबर, फर्स्ट क्लास, कोई दिक्कत नहीं जानी चाहिए। मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं आना चाहिए। ओके चलो आगे देखते हैं। मैंने कहा आगे देखते हैं, और जो अगला तरह का गेट है हम लोग उसको पढ़ते हैं, राइट। अगला तरह का जो गेट है हम लोग उसको पढ़ते हैं। ये हमारा कौन सा था, number four, number five, NOR gate. NOR gate, हाँ हाँ, अब अब जरा इसको समझोगे। NOR Gate, मैं कह रहा हूं कि ये Truth Table तुम कंप्लीट करोगे। बात समझ रहे क्या? चार जीरो चार वन, दो जीरो दो वन, एक जीरो एक वन, कॉम्बिनेशन तो यही होता है, बस आउटपुट कैसे लिखोगे, एंड का आउटपुट निकालोगे, एंड का आउटपुट सोचोगे और उसको पलट दोगे। एंड का आउटपुट कैसे सोचना है, सारे वन होंगे तब वन आएगा, कोई एक भी जीरो हुआ तो जीरो हो जाएगा। बातें समझ गया? बिल्कुल समझ आना चाहिए। चलो बहुत ही सही, उम्दा। यहाँ पे NOR Gate की अगर मैं बात करूँ तो नॉर, हाँ हाँ, जैसे नैंड को सोचे थे ना, वैसे यहाँ पे भी सोच रहे हैं।
और के आगे एन लगा हुआ है, मतलब मतलब ये भैया, मतलब ये है कि एक्चुअली में हमारे पास एक क्या होता है, एक हमारे पास एक NOR Gate होता है, ठीक है, ये हमारा NOR Gate है। मान लो कि दो इनपुट है या तीन भी हो सकता है। इसका जो आउटपुट आएगा ना, इसका आउटपुट में फिर क्या लगा दिया गया, एक नॉट लगा दिया गया। तो ये नॉट का इनपुट इधर काम कर लेगा, मतलब इसका आउटपुट इसका इनपुट काम करेगा। बात समझ गया? तो यहाँ पे जो आएगा, ध्यान से सुनोगे, ये ए था ये बी था, तो यहाँ पे क्या आएगा जल्दी बताओ, ये आएगा ए प्लस बी। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ए प्लस बी का कॉम्प्लीमेंट, या इसको हम ऐसे भी लिखते हैं। मजा आ गया होगा, मजा आ गया होगा, मैं ऐसा उम्मीद करता हूं, ठीक है। अब ना, अब ना इसी को कंबाइन करके, इसी को कंबाइन करके जो NOR Gate का जो एक्चुअल में जो सिंबल है, इसको कंबाइन करके बनाया गया है, वो कुछ इस प्रकार से। बात को समझेंगे मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है, कुछ ऐसा समझ आ रहा है। ये थोड़ा लकवा माल टाइप का बन गया, थोड़ा बढ़िया बनाओ इसको, ठीक है। आ, वैसे थोड़ा दिखना भी चाहिए, है ना, कि उस तरीके से थोड़ा इसको घुमाओगे ऐसे ही, है ना, बहुत ही सही, मतलब थोड़ा इसको ऐसे जाने दोगे इधर, है ना। चलो ये बात आपको समझ आ रहा है, राइट। तो ये जो है वो क्या है मेरा, ये मेरा NOR Gate है। हाँ जी बिल्कुल, ये ऐसा आपको नहीं दिखेगा, दिखा तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, सॉल्व आपको वैसे ही करने है, ठीक है। ये आपको कुछ इस तरीके से अगर देखा तो समझ आना है कि ये कौन सा गेट है, NOR Gate है। कौन सा गेट है ये, NOR Gate. तो इसमें क्या होगा, ये ए बी मैं डायरेक्ट यहाँ पे लिखूंगा अब ए प्लस बी का क्या कॉम्प्लीमेंट, या फिर मैं ऐसे लिख सकता हूँ ए प्लस बी का कॉम्प्लीमेंट, ऐसे ऑल कॉम्प्लीमेंट, राइट, ओके फाइन। तीन इनपुट के लिए, तीन इनपुट के लिए समझ में आ रहे होंगे आपको, ये रहा हमारा तीन इनपुट के लिए, बात समझ आ रही क्या, बिल्कुल। ये कुछ ऐसा जाना है, मैटर समझ आ रहा है क्या, हाँ जी समझ में आ रहा होगा। ये ए, ये मेरा बी, ये मेरा सी, क्या लिखेंगे जल्दी बताओ, A B C, A plus B plus C, ये प्लस क्या है, और ऑपरेटर है ना। तो A plus B plus C, पहले तीनों का और निकालें और फिर क्या कर देंगे, कॉम्प्लीमेंट कर देंगे, मतलब उसका जस्ट पलट देंगे। पहले A plus B plus C निकालेंगे और फिर उसको रिवर्स कर देंगे। समझ में आ रहा है क्या, मजा आ गया होगा, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ। क्या हम इसका Truth Table बना सकते हैं? हाँ भैया क्यों नहीं, आप सिर्फ दो अलग बना लिए, बना दो, मैं तीन वाला का बना लूंगा, ठीक है। चलो तो ये मेरा ए है, ये मेरा बी है, और ये मेरा क्या है जी, A plus B plus C, नहीं नहीं तो ये तो फिर और हो जाएगा, मैं नॉर बताना है। ये लो कॉम्प्लीमेंट। कॉम्बिनेशन क्या होना है जल्दी बताओ, कॉम्बिनेशन क्या होना है भैया, दो इनपुट है ना, दो का दो चार, चार कॉम्बिनेशन बनेंगे, उसमें से दो जीरो दो वन पहले लिखेंगे और फिर जीरो वन जीरो वन लिखेंगे। बहुत ही सही, बहुत ही सही। अब एक बात है कि आपको और का आउटपुट सोचना है और उसको जस्ट पलट देना है। तो जीरो जीरो और मैं क्या बोलता था, एक भी कोई वन होगा तो वन आएगा, ये जीरो जीरो तो जीरो होगा ना, जीरो को उल्टा कितना हो जाएगा वन, एक भी वन है, हाँ वन आएगा, और फिर वन को पलट देना है तो कितना हो जाएगा जीरो, वन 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 आएगा, वन को फिर पलट देना है जीरो, समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? यहाँ पे मिस्टेक हुआ है, दो ज़ीरो दो one zero one zero one, ठीक है। वेल वन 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 क्या होगा? अरे वन वन क्या होगा? और में वन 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 होता है और फिर इसको पलट दो ज़ीरो। क्यों पलट दे रहे हैं? क्योंकि और का जो आउटपुट है उसको फिर पलटना है, क्योंकि उसके आगे क्या लगा हुआ है? नॉट लगा हुआ है। मैं उम्मीद करता हूं कि ये बात आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ रहे होंगे, कोई दिक्कत नहीं जानी चाहिए। मैंने कहा कोई दिक्कत नहीं जानी चाहिए। वेल, बहुत ही सही। तीन के लिए बना सकते हो, तीन के लिए बना सकते हो, तीन के लिए बना सकते हो, बिल्कुल बना सकते हैं। तीन के लिए बना सकते हो, बिल्कुल बना सकते हैं। ए, ये मेरा बी और ये मेरा सी और ये मेरा क्या होगा जल्दी बताओ? ये होगा A plus B plus C और ये पूरा पूरा कॉम्प्लीमेंट। समझ में आ रहा है बातें? एकदम समझ में आ रहा होगा अच्छे तरीके से, कोई दिक्कत नहीं जानी चाहिए, ठीक है। कॉम्बिनेशन जो होगा वो पहला जीरो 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 होगा, ऐसे लिख देना पहले चार जीरो चार वन दो जीरो दो वन जीरो वन जीरो वन, ठीक है, बहुत ही सही। तो ये क्या हो जाएगा? मैंने क्या बताया था, और का पहला आउटपुट सोचो, और का पहला आउटपुट सोचो, जो आएगा उसको जस्ट पलट देना। तो तीनों जीरो है, तीनों जीरो है, तीनों में से कोई एक भी वन आता ना तो वन आता है, बात समझ गया? तीनों जीरो तो जीरो आएगा और जीरो जस्ट उल्टा कितना हो जाएगा? वन हो जाएगा। क्या ये बात है समझ में आ रहे हैं? बिल्कुल समझ में आने चाहिए, बिल्कुल समझ में आने चाहिए। मैटर समझ रहा क्या? मैटर समझ रहा क्या? कुछ बोल रहे हो भैया दो वाला में प्लस सी कॉम्प्लीमेंट क्यों किए है? दो वाला में प्लस सी कॉम्प्लीमेंट क्यों किए? अच्छा सॉरी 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 सॉरी, ये दो ही इनपुट है यहाँ पे, बात समझ रहे क्या?
भैया आप गलती से लिख दिए वहां पे इसीलिए।
ए और बी है only, it's my mistake. A plus B का कॉम्प्लीमेंट होगा, ठीक है, सी तो वहां पे है ही नहीं, ठीक है। चलो ये बातें समझ में आ रहा है, अच्छी बात। तो ए प्लस बी का कॉम्प्लीमेंट होगा, सी नहीं होना है, बात समझ रहे क्या? चलो यहाँ पे होगा क्योंकि तीन है, तो ये बातें मैं सुना रहे हैं अच्छे तरीके से, अच्छी बात है, तुमको गलती अगर पता लग रहा है तो, ठीक है। वेल तो ये पूरा पूरा भी हमारा कंप्लीट हो गया, इसका पूरा Truth Table तुम कंप्लीट कर लोगे। फिर से कह रहा हूँ कैसे करोगे, चार जीरो चार वन दो जीरो दो वन एक जीरो एक वन, और फिर क्या करोगे, पहले तुम आर का आउटपुट सोचोगे, मैंने कहा आर का आउटपुट तुम सोचोगे, आर का आउटपुट सोचोगे और उसके बाद क्या करोगे, अरे और का आउटपुट सोचोगे उसके बाद क्या करोगे, उसको जस्ट पलट दोगे, बात समझ गया, तो बन जाएगा मेरा नॉर। क्लियर है बात है, हर किसी को समझ में आ ही जाना चाहिए अच्छे तरीके से, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये कंप्लीट करोगे तो मैं तुम्हारे भरोसे छोड़ रहा हूं इसको, ठीक है। वेल मैं कह रहा हूं ना कि Truth Table बनाने के लिए आते हैं तो हर एक गेट का तुमको ये नॉलेज होना चाहिए और इस नॉलेज को हम लोग आगे अभी यूज करने वाले हैं। जस्ट वेट, हाँ मैंने कहा जस्ट वेट। चलो आगे देखते हैं और फिर अगला गेट को समझते हैं। ये मेरा कौन सा था नंबर, नंबर था ये फाइव, राइट, ओके फाइन। चलो इधर देखोगे जरा, इधर देखोगे, ठीक है। अगला जो गेट है हमारा वो है XOR Gate, XOR Gate है, ठीक है। XOR Gate आ, किस तरीके से दिखता है पहले ये जानना बहुत जरूरी है। और चलो बढ़िया से देखोगे, थोड़ा सा अलग है ये, है ना, थोड़ा सा अलग है, नहीं अलग है यार, <laughs> नहीं अलग है, राइट, बट देख लो एक्चुअली में XOR Gate जो है आपको ऐसे जो लिखते हो ना, इस तरीके से जो बनाते हो, ये ऐसा बनाया, इसके आगे एक ऐसा बनाना है, देखो ध्यान से, ठीक है, आप देख लो, ये दो इनपुट के लिए मैं बना रहा हूँ, मस्त दिख रहा है। <laughs> और बनाना है और आगे एक ऐसे लगा देना है, देख लो किस तरीके से, थोड़ा सा पेंटिंग सेंटिंग ध्यान रखना, ठीक है, बहुत ही सही। तो ये मेरा क्या है, एक्सॉर है। ये अगर ए है, ये अगर मेरा बी है, समझना बात को, तो ए एक्सॉर बी यहाँ पे जो होगा, हाँ बिल्कुल, ए एक्सॉर बी यहाँ पे जो आउटपुट आएगा वो कैसे रिप्रेजेंट होगा, ए और प्लस लिख के गोल करना है, प्लस लिख के गोल करना है। कई बार क्वेश्चंस में पूछ ली जाते हैं कि एक्सॉर ऑपरेटर का जो सिंबल है वो कैसा है, तो ये प्लस लिख के गोल करना है। बात समझ रहे क्या? बिल्कुल। A XOR B, A XOR B यहाँ पे होगा। अब बात यहाँ पे ये है कि क्या इनपुट डालेंगे तो कैसे आउटपुट आएगा, बात समझ रहे क्या? बिल्कुल। Truth Table में जानने पड़ेंगे, राइट, ओके फाइन। तीन इनपुट के लिए भी आपको समझ आ रहा होगा, तीन इनपुट के लिए भी आपको समझ में आ रहा होगा कि चीजें कुछ ऐसे होंगे, ठीक है, कुछ इस प्रकार से, राइट। ये क्या है हमारा एक्सॉर है तीन इनपुट के लिए, ए बी और सी। थोड़ा सा ये बुच्चा बन गया <laughs> इसको ठीक कर लेना, ठीक है। वेल सो ये जो चीज है ये ए मतलब तीन इनपुट के लिए है ना, तो वैसा ही डालेंगे, राइट, कुछ इस प्रकार से। मतलब मैं सीधे बात बता रहा हूं कि ये बातें आपको समझ में बस आने चाहिए अच्छे तरीके से, राइट, ओके फाइन। बात बस इतना सीख लो कि इसमें इनपुट का कॉम्बिनेशन कैसा होगा तो आउटपुट कैसे डालना है, ठीक है। लिसन, बढ़िया से सुनना। इसका मैंने ये सब का मैंने कहानी बताया था, ये दोनों का मैंने गाना इसलिए नहीं बताया था क्योंकि एंड लगा के इसमें एंड लगा के नॉट लगाने थे और लगा के नॉट लगाने थे। बात समझ आ रहा है क्या? बिल्कुल। यहां पे कहानी याद कर लो, फिर से मैं एक गाना लिख रहा हूं, मैटर को समझना, मैटर को समझना। वन का संख्या, वन का संख्या यदि ऑड में हो, ऑड में हो तो आउटपुट, तो आउटपुट वन आएगा, तो आउटपुट वन आएगा। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? तो आउटपुट क्या आएगा? वन आएगा। क्या बात बोल रहे हो? वन का संख्या यदि ऑड में हो तो आउटपुट वन आएगा, ठीक है। मैं पता नहीं क्यों इस बार पहले तीन वाला ही बनाना चाहूंगा, समझ आ रहा है क्या? हाँ जी बिल्कुल, तो आपको ज्यादा फील आएगा, राइट, ओके। ए, ये बी, ये सी, हाँ जी बिल्कुल। और यहां पे इसका आउटपुट में ये जो लिखा हो ना, ए XOR B XOR C ऐसा कुछ, या ए डॉट ऐसे कुछ लिखते हो, तो मैं सीधे सीधा इसका आउटपुट कुछ और भी मान ले सकता हूँ। जैसे मान लो मैंने इसका आउटपुट बना हुआ जेड, मतलब Z is equal to A XOR B XOR C है, मतलब ऐसा कुछ है। मैटर को समझो मैं क्या बोल रहा हूँ। तो इस केस में मैं जेड लिख देता हूँ, या आउटपुट भी मैं ऐसे लिख सकता हूँ, कोई इशू नहीं है, बट आप वैसे ही लिखना, ठीक है, A XOR B XOR C ऐसा कुछ करके, राइट। बट मैं आपको बता रहा हूँ कि एक तरीका ये भी है, ओके फाइन, आगे हम लोग देखेंगे। अभी वेट करो ना, मजा आ जाएगा। मैंने कहा वेट करो, मजा आ जाएगा। लिसन, तो कहानी अभी क्या है, जरा ध्यान से सुनेंगे। तीन इनपुट के लिए कॉम्बिनेशन दो का, टू का पावर थ्री कितना होगा जी, एट होगा। टू का पावर थ्री कितना होगा, एट होगा। आठ कॉम्बिनेशन बनने हैं, जिसमें से मैंने बता रखा है कि पहले चार जीरो एक दो तीन चार जीरो चार वन एक दो तीन चार। समझ में आ रहा है क्या? बिल्कुल समझ में आना चाहिए, बिल्कुल समझ में आना चाहिए। थोड़ा सा मैं इसको बढ़िया से कर ही देता हूँ, वेट, चलो बहुत सही। टेबल थोड़ा सा बढ़िया से बनाओगे, ठीक है। वेल उसके बाद यहाँ पे क्या चार जीरो चार वन हो गया, फिर दो जीरो दो वन, कॉम्बिनेशन तो यही आ रहा है, आपको समझ में आ रहे होंगे, ठीक है। फिर एक जीरो एक वन, चलो बहुत ही सही। मैंने क्या कहा था बताओ, एक का संख्या ऑड में होना चाहिए। सुनोगे मेरी बात ध्यान से, यहाँ पे एक का संख्या, इसमें देखो एक का संख्या कई ठो है, दो ठो, दो ठो है, दो क्या है, ऑड है कि इवन है, दो क्या है, ऑड है कि इवन है, इवन है ना, नहीं चलेगा, इसमें जीरो आ जाएगा। एक का संख्या ऑड में होना चाहिए, देखो यहाँ पे एक तीन ठो है तो ऑड में है, बात समझ आ रहा है क्या? हाँ जी बिल्कुल समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ। तो यहाँ पे कितना आएगा, वन आएगा। और भी कुछ वन कहाँ पे आ सकता है, यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो वन दो ठो है, ये तो जीरो आएगा, वन एक ठो है ऑड में है तो कितना आएगा, वन आएगा। यहाँ पे जीरो होगा, यहाँ पे वन होगा, यहाँ पे वन होगा, यहाँ पे वन का संख्या ऑड में होना चाहिए। बात समझ आ रहा है क्या? बिल्कुल वन का संख्या ऑड में होना चाहिए, भी जीरो आएगा। कितने लोगों को ये बात समझ आ गया? जल्दी से कंफर्म करेंगे, क्या ये बातें क्लियर है? क्या ये बात आपको क्लियर है? कैसे मैंने लिखा है, वन का संख्या ऑड में होना चाहिए, ऑड में होना चाहिए, वन का संख्या तो वन आएगा। बातें समझ आ रहा है क्या? हर किसी को अच्छे तरीके से समझ में आना चाहिए, चैट में दबा के ओके लिख दो सब लोग, अगर समझ में आ रहा है तो। अगर समझ में आ रहा है तो मजा आ रहा होगा, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ। अरे मजा आ रहा होगा, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ, है ना। बहुत ही सही, शानदार, एक नंबर फर्स्ट क्लास, एक नंबर फर्स्ट क्लास। चलो एक और बात मैं बताना, बताना चाहूंगा, इसके बाद मैं कुछ क्वेश्चन अभी करवाऊंगा, ठीक है। अगर मेरा क्वेश्चन कर लिए, मैं यहाँ इतना लेवल में क्वेश्चन कराऊंगा, तुम्हारा जो बोर्ड में आ रहा होगा वो इतना लेवल में आ रहा होगा। बात समझ आ गया? हाँ जी बिल्कुल। मेरा क्वेश्चन कर लिए तो बोर्ड वाला जो क्वेश्चन होगा ना ऑटोमेटिकली फोड़ दोगे। बात समझ आ गया? इससे ईजी ही आना है, राइट। तो अभी मैं कुछ क्वेश्चंस कराने वाला हूँ, थोड़ा ध्यान से सुनना। ये समझ में आ गया? दो इनपुट वाला भी हम बना लेंगे भैया, दो इनपुट वाला भी हम बना लेंगे भैया, प्रॉब्लम नहीं है। ये ए, ये बी और ये क्या होगा, ए एक्सॉर बी। कैसे? Zero zero one one zero one zero one, है ना, बिल्कुल। आउटपुट कैसे लगाने हैं? वन का संख्या किसमें होना चाहिए, ऑड में। ये वन होगा, ये वन होगा, ये जीरो होगा। समझ आएगा कि वन दो हो गया था इसीलिए, है ना, राइट। क्लियर है यहां तक तो? मैंने कहा यहां तक तो क्लियर है। अब मैं बताऊं, इसलिए मैंने जानबूझ करके सीक्वेंस को अच्छे तरीके से सेट करा हुआ है, ठीक है, ताकि आपको इजी लगे चीजें।
तरीका थोड़ा सा स्मार्ट होना चाहिए, नहीं तो आप फंस जाओगे। लेसन सातवां नंबर जो है वो है एक्सनॉर। मैं आपको बताऊं, ध्यान से सुनना, ठीक है। एक्सनॉर जो है, एक्सनॉर जो है वो एक्चुअली में एक्सॉर है, एक्सॉर के आगे नॉट लगा हुआ है। मैंने क्या कहा, एक्सॉर के आगे नॉट लगा हुआ है। तो मैं तो ऐसा उम्मीद करता हूं कि अब आप समझ ही गए होंगे, अब आप समझ ही गए होंगे, ठीक है। ये मेरा एक्सॉर है, ये मेरा एक्सॉर है, ये मेरा एक्सॉर है, और एक्सॉर के आगे क्या लगा हुआ है, नॉट। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? देखो थोड़ा सा मैं इसको अगर एक्सप्लेन करने जाऊं तो चीजें ऐसे जा रहे होंगे, एक्सॉर और इसका आउटपुट में एक नॉट लगा दो। समझ में आ रहा है? देखो ध्यान से सुनना, ये ए बी है तो ये क्या आ जाएगा, ए एक्सॉर बी और फिर उसका कॉम्प्लीमेंट, ए एक्सॉर बी का जो आउटपुट होगा उसका क्या लगा देंगे, कॉम्प्लीमेंट। समझ में आ रहा होगा? अरे समझ में आ रहा होगा, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ। समझ में आ रहा है क्या? देखो जो भी इनपुट डालते हैं उसमें कॉम्प्लीमेंट लगा देते हैं, इसका आउटपुट आ जाता है। समझ रहे हो क्या? बिल्कुल समझ रहे हो। इसी को कंबाइन करके, मैंने कहा इसी को कंबाइन करके चीजें ऐसे बना दिया गया है, ठीक है। ये बना लो आप एक्सॉर और इसमें एक बबल लगा दो, समझ रहे? वो नॉट यही है। तो ये मेरा ए है, ये मेरा बी है। देखो एक इसका इसके लग जाने से क्या कहानी चेंज हो जाता है, समझ रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूँ? बिल्कुल समझ आना चाहिए। वेल तो अब ये कैसे लिख रहे होंगे, ए एक्सॉर बी का जो होगा वो कॉम्प्लीमेंट। समझ गए? हाँ समझ गए ना, बिल्कुल। तो एक्सॉर का ऑपरेटर होता है वो प्लस लिख के गोल, डॉट होता है एंड का, और और का होता है प्लस। बाकी में तो कॉम्प्लीमेंट लग रहे होंगे तो वो ऑपरेटर नहीं पूछे जाते हैं। बात समझ रहे क्या? तो समझ लेना बात को मैं क्या बोल रहा हूँ। ओके फाइन, एक नंबर फर्स्ट क्लास। तो हमें ये समझ में आ रहा है ये अब जो है वो एक्सनॉर है। हाँ हाँ, तो क्या हम, क्या हम Truth Table में एक्सॉर का आउटपुट सोच करके उसको पलट नहीं देंगे? अरे बोलो ना, एक्सॉर का आउटपुट सोचेंगे और उसको पलट देंगे तो मेरा वो XNOR आ रहा होगा, वो मेरा XNOR का ये हो रहा होगा। बातें समझ रहे क्या? बहुत ही सही, उम्दा। मैं दो के लिए बनाता हूँ, तीन के लिए तुम खुद बनाओगे। इस बात तो मैं हिंट भी नहीं देने वाला हूँ, क्या हिंट देना है, सब तो मैं बता ही दिया हूँ। बात समझ क्या? ए है ये और ये बी है, और ये ए एक्सॉर बी पहले करेंगे उसके ऊपर में ये लगा देंगे तो XNOR हो जाएगा। समझ आ रहा क्या? देखो कैसे zero zero one one combination यही बनने वाला है, जीरो वन जीरो वन। बातें समझ रहे क्या? बिल्कुल बढ़िया से देखो, अरे बढ़िया से देखो, मजा आ जाएगा, मजा आ जाएगा। लिसन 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 लिसन, अच्छे तरीके से, मैंने कहा अच्छे तरीके से, हाँ सुनोगे ध्यान से। पहले तो सोचना है कि जीरो जीरो का एक्सोर क्या होगा। जीरो जीरो का एक्सोर, एक्सोर में क्या था, ऑड नंबर होना चाहिए, एक, एक का संख्या ऑड में होना चाहिए। जीरो जीरो तो खैर जीरो था, उसका जस्ट पलट देंगे तो कितना जाएगा वन। हाँ हाँ, जीरो वन एक ऑड के संख्या में एक आएगा और एक को फिर जस्ट पलट देंगे कितना आएगा, जीरो आ जाएगा। बात समझ गया? बिल्कुल। अरे क्यों पलट रहे हैं, क्योंकि आगे नॉट लगा हुआ है ना, इसलिए तो, नहीं तो फिर तो एक्सोर का ही तुम आउटपुट दे दोगे। बात समझ गया? और एक्सोर तो नहीं ना, XNOR है। हाँ हाँ समझ में आ रहा होगा। चलो बहुत ही सही। One zero one zero one zero को क्या आएगा? अरे वन जीरो वन का संख्या ऑड में है, एक आना है आउटपुट, एक को जस्ट पलट देंगे कितना हो जाएगा, जीरो। ये एक और एक भैया इवन में जीरो आएगा, जीरो को जस्ट पलट दो कितना हो जाएगा, वन। मस्त, एक नंबर। तुम्हारा असाइनमेंट ये है, तुम्हारा असाइनमेंट ये है कि तुम तीन इनपुट वाला के लिए इसका Truth Table बनाओगे, थ्री इनपुट के लिए। बात समझ गया? हाँ मैंने कहा थ्री इनपुट के लिए तुम Truth Table बनाओगे, थ्री इनपुट के लिए तुम इसका Truth Table बनाओगे और हम कसम खाते हैं कि बना लेंगे। बात समझ गया? हाँ ना रे, कसम खाते हो कि बना लोगे? बना लोगे? क्या बोलते हो, बना लोगे? अंकित बोल रहा है जी। Computer science का कसम है, तुम्हारा मोबाइल का कसम। बात समझ गया? बना ही लेना, मैटर समझ गए, बोर्ड कसम, ठीक है। वेल चलो बहुत ही सही। शपथ लेते हैं कि बना लेंगे, शपथ लेते हैं कि बना लेंगे, ठीक है, बना लेंगे। सब लोग बताएंगे, दो तीन लोगों का आंसर आ रहा है कि बना लेंगे, दो तीन लोगों का चैट में आ रहा है बना लेंगे, और बाकी लोग, बाकी लोग नहीं बनाएंगे। हाँ कौशिक करिए बना लेंगे, निशा भी करिए बना लेंगे, छोटे भी कह बना लेंगे, रुकेश भी कह बना लेंगे। ओके बहुत ही सही, वेल वेल एक नंबर फर्स्ट क्लास। चलिए बहुत ही सही। यहां तक हमारा Logic Gate खत्म होता है, यहां तक हमारा Logic Gate खत्म होता है और Logic Gate का हम Truth Table बनाना सीख गए। भैया अगला टाइप का क्वेश्चन क्या है अब बताओ ना। अरे अब जो करने वाले हैं ना वही तो मजा आएगा। मैंने कहा अब जो करने वाले ना वही तो मजा आएगा, राइट। सुनोगे ध्यान से, सुनोगे ध्यान से, लिसन। अब क्या कहानी है भैया, मैं बता रहा हूं, जरा ध्यान से सुनना। हमें एक बुलियन एक्सप्रेशन दिए रहेंगे, मजा आएगा, मैं बोल रहा हूं ना बहुत मजा आने वाला है, सच्ची में बता रहा हूं। हमें एक बुलियन एक्सप्रेशन दिया रहेगा, हमें एक बुलियन एक्सप्रेशन गिवन होगा। एक टाइप का क्वेश्चन ये बनता है, मैंने कहा एक टाइप का क्वेश्चन ये बनता है कि बुलियन एक्सप्रेशन गिवन होगा, हमें उसका, हमें उसका सर्किट डिजाइन करना होगा। मैं क्या बोल रहा हूं, उसका सर्किट डिजाइनिंग करना है, सर्किट डिजाइन करना है। समझ आ रहा है क्या? हाँ हाँ, Logic Gate Circuit हमें डिजाइन करना है, Logic Gate Circuit हमें डिजाइन करना है। दूसरा में ये होता है, मैंने कहा दूसरा टाइप हमारा ये है कि हमारा Logic Gate Circuit दिया रहेगा। हाँ मैंने कहा कि Logic Gate Circuit हमारा दिया रहेगा, हमें उसका बुलियन एक्सप्रेशन पता करने हैं, बुलियन एक्सप्रेशन पता करने हैं। बात समझ आ रहा है क्या? हाँ जी बिल्कुल समझ में आ रहा होगा।
बुलियन एक्सप्रेशन बना करना है। और एक चीज ये होता है कि चाहे लॉजिक ये है जैसे ये रहेगा, और एक बात ये है कि हो सकता है क्वेश्चन में दोनों में से कुछ भी दिया हो, बुलियन एक्सप्रेशन या Logic Gate, तुम्हें इसका Truth Table बनाने के लिए दे दिया जाएगा। बात समझ गया, बोल देगा कि इसका बुलियन एक्सप्रेशन पहले फाइंड करो या फिर इसका सर्किट Logic Gate सर्किट ये करो, फिर इसका आउटपुट का जो होगा वो बेसिकली तुम्हें क्या करना है, लॉजिक मतलब ये Truth Table डिजाइन करना है, Truth Table बनाना है। नहीं समझ में आया? क्वेश्चन करते हैं सब समझ आ जाएगा, क्वेश्चन करते हैं सब समझ आएगा। चलो सबसे पहले बुलियन एक्सप्रेशन दिया रहेगा, जैसे फॉर एग्जांपल मैटर को बहुत अच्छे से समझोगे, ओए सबकी निगाहें स्क्रीन की ओर, सबकी निगाहें स्क्रीन की ओर, जरा ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, मजा आने वाला है। जैसे मान लो, जैसे मान लो, जैसे मान लो कि एक एक्सप्रेशन दे दिया, ठीक है, बोलेगा कि ड्रॉ, ड्रॉ द, और मैं बोल रहा हूं ना कि अगर मेरा वाला ड्रॉ कर लिए, ये तुम बना लिए, वो सब इजी है। मैंने कहा वो सब इजी है जो बोर्ड में आने वाला है, ठीक है, वो तो खैर लॉलीपॉप रहेगा, राइट। बस ये बना लो मेरा वाला जो मैं कह रहा हूँ, right. Draw the, draw the logic circuit, draw the logic circuit या Logic Gate सर्किट, ठीक है, draw the logic circuit of, ऐसा लिखा हुआ है, ध्यान से समझोगे, A B plus A B C complement, A B C complement plus B C लिखा हुआ है, कुछ इस प्रकार से चीजें लिखे हुए रहेंगे, ठीक है। इस तरह के एक्सप्रेशन को हम बोलते हैं बुलियन एक्सप्रेशन। क्या बोलते हैं जी इसको? Boolean expression. इसका Logic Gate सर्किट भी डिजाइन करना है, और फिर चलो मैं लगे हाथ आपको बता देता हूं कि इसका Truth Table भी ड्रॉ करना है। बिल्कुल, draw the logic circuit of ये and also, and also draw the truth table, truth table भी बनाने हैं। मजा आएगा, सुनो ध्यान से, हाँ? सुनना ध्यान से जो मैं कह रहा हूं। सबसे पहली बात, मैंने कहा सबसे पहली बात, एक बात का बस ध्यान रखना, एक बात का बस ध्यान रखना कि इस पूरे में देखो कि वेरिएबल कितना है, कि पूरे में देखो वेरिएबल कितना है, कॉम्प्लीमेंट कॉम्प्लीमेंट एक ही गिनेंगे। हाँ? अगर हम पूरे में देखें तो सिर्फ तीन चीजें दिखाई दे रहे हैं, ए बी और सी। इट डजंट मैटर कि सी का कॉम्प्लीमेंट है कि क्या है। मैंने कहा कि बस देखो कि ए बी सी डी वाला क्या चीज दिख रहा है, तीन को चीज। तो एक बात तो कंफर्म है कि तीन वेरिएबल है, ए बी और सी, इनपुट तीन होने हैं। समझो मैं क्या बोल रहा हूँ, इनपुट तीन होने हैं, ठीक है। तो देखो कुछ लोग बनाते कैसे, मैं बता रहा हूँ तुम्हें कैसे बनाना है, कुछ लोग कैसे बनाते हैं, दोनों कैसे सही है ये भी सुन लो। फटाक से तुम तीन इनपुट बना लो ऐसे, ए बी और सी। समझ में आ गया मैं क्या बोल रहा हूँ? वही एक्चुअली में स्विच है वो तीन, ठीक है। वेल, सबसे पहले मैंने कहा सबसे पहले प्लस से जो सेपरेटेड है उनको ड्रॉ करने का ट्राई करना है। तो पहले ए बी बनाने का ट्राई करो। ओहो ए बी, ए बी, ए बी के बीच में क्या है, एंड है, तो पक्का हमें एक एंड बनाना पड़ेंगे। बात समझ रहे क्या? हाँ हाँ बिल्कुल। ए और बी को इनपुट लेते हुए, ए और बी को इनपुट लेते हुए, देखो कुछ लोग ऐसे बना रहे होते हैं, ठीक है, ए और बी को इनपुट लेते हुए हमने क्या करा, एक AND Gate लगा दिया। अब भैया हमने आप ऐसे किए हो, क्या हम सीधा सीधा ऐसे नहीं कर सकते थे? कर सकते थे, थोड़ा सा खूबसूरत बनाने के लिए मैंने ऐसे करा, आपकी मर्जी, आप डायरेक्ट से ऐसे भी कर दो, कोई इशू नहीं है। बात समझ रहा है क्या? थोड़ा सा बढ़िया बनाने का ट्राई करना, बस खूबसूरत दिखना चाहिए, खूबसूरत दिखना चाहिए, राइट। तो यहाँ पे अगर सही मायने में देखा जाए, देखो कितना मस्त से अभी तुम्हें समझ आएगा, एक एक स्टेप को मैं समझा रहा हूँ। तो ये ए, ये बी, तो यहाँ पे ये AND Gate है ना जी, अरे ये गेट कौन सा है, मैंने अभी बताया ना, AND Gate है ये, तो AND Gate का सिंबल लगाए, और यहाँ पे जो आउटपुट आएगा वो क्या आएगा, ए बी आएगा। समझ में आ रहा है क्या? मजा आ रहा होगा, मजा आ रहा होगा, मजा आ रहा होगा। उसके बाद ये दूसरा टर्म को पकड़ो, ये क्या है एक्चुअली में, ए बी और सी कॉम्प्लीमेंट है, ए बी और सी कॉम्प्लीमेंट है, और तीनों में क्या लगा हुआ है, तीनों इनपुट क्या होगा, एंड होगा। ए बी और सी कॉम्प्लीमेंट, मतलब एक एंड लगाने हैं हमें, एक एंड हमें लगाना पड़ेगा, ध्यान से सुनेंगे मैं क्या बोल रहा हूँ, एक एंड हमें लगाना पड़ेगा तीन इनपुट वाला। कैसे पता लगा? क्योंकि देखो ना यहाँ पे तीन चीज था, समझ आ रहा क्या? ए डायरेक्ट से आ रहा होगा, मैंने कहा ए डायरेक्ट से आ रहा होगा। अब देखो इसको थोड़ा ऐसे ऊपर से लाना है, ठीक है, इसको थोड़ा ऊपर से लाना है ऐसे ऐसा, मतलब आपको पता है कनेक्टेड नहीं है, ठीक है। तो ये मेरा आ गया ए, मैंने कहा ये मेरा आ गया ए, ये मेरा ए आ गया ना जी यहाँ पे। उसके बाद फिर बी, हाँ मैंने कहा कि फिर सॉरी, फिर ये बी, डिंग डिंग डिंग, एक मिनट, ओके फाइन। तो ये फिर मेरा बी है, है ना, ये मेरा बी है ना जी। तो यहाँ से अगर हम तार कनेक्ट करके जोड़ करके अगर ये लाते हैं तो ये मेरा बी बन गया, बात समझ क्या? बिल्कुल, ये बी में चला गया। फिर यहाँ पे मेरा सी था, मैंने कहा यहाँ पे मेरा सी था, तो मैंने यहाँ पे सी को ऐसे कनेक्ट कर दिया। डायरेक्ट कनेक्ट करेंगे नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पे सी नहीं है, सी कॉम्प्लीमेंट है। तो बोलेंगे रुक जा फिर थोड़ा, मैंने कहा थोड़ा सा रुक जा, सब्र कर। सी को डायरेक्ट नहीं देंगे, पहले सी का क्या निकालेंगे जल्दी बताओ, सी का पहले सी कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे, तो ये सी से सी कॉम्प्लीमेंट और फिर इसका आउट। अरे समझो बात को, यहाँ पे सीधा ए आ रहा है, यहाँ पे सीधा बी आ रहा है, देखो ना, और यहाँ पे क्या आ रहा है, सी से सी कॉम्प्लीमेंट बनकर आ रहा है। अब इसका आउटपुट क्या होगा, ए बी सी कॉम्प्लीमेंट। हाँ हाँ, ये तीनों को अटैच कर देता है। सबको समझ आना चाहिए मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं क्या बोल रहा हूँ, ये सबको समझ आना चाहिए। बात समझ आ क्या? बहुत ही सही, बहुत ही सही। अब उसके बाद क्या है, उसके बाद है बी सी, ये तीसरा टर्म को हम ड्रॉ करने जाएंगे, ठीक है। तो ये मेरा सी है। अब मैं यही बात बोल रहा था कि फिर यहाँ से तुम सी से लाओगे ऐसे करके, फिर यहाँ से तुम बी से लाओगे और फिर दोनों का एंड लगाओगे। मान लो ऐसे करोगे ना जी, यहाँ पे मेरे को बी सी चाहिए, तो पक्का यहाँ पे इनपुट में क्या चाहिए, बी और सी चाहिए। तो बी को ऐसे लाओगे तार खींच के, फिर सी खींच के, बहुत गंदा दिख जाएगा। बस आएगा, बहुत गंदा दिख जाएगा। तो बेटर तरीका ये है कि आप इसको एक ही नहीं लिखो, और मैं जो अब बता रहा हूं जरा उसको ध्यान से सुनना। हालांकि बनाते ऐसे ही है, ठीक है, एक्चुअल अगर तुम बोलोगे तो यही बनेगा, समझ आ रहा है क्या? बिल्कुल यही बनाना है। एक्चुअल में अगर तुम प्रैक्टिकली अगर तुम ड्रॉ करोगे तो वो तीन ही लेंगे और वो तीनों से ऐसा ही ड्रॉ करना होगा जैसे मैंने अभी करा था। बात समझ रहा है क्या? लेकिन पेपर में तुम ऐसे दिखा सकते हो, कोई इशू नहीं है। कैसे?
पहले ए बी, हाँ, तो फिर एक एंड लेंगे, जरा ध्यान से सुनेंगे, एक एंड लेंगे, ठीक है, और यहाँ पे हम लिख देंगे ए और ये बी, समझोगे बात को अच्छे तरीके से। फिर ए बी सी है तो फिर ए बी और सी, ए डायरेक्ट बी डायरेक्ट और सी से सी कॉम्प्लीमेंट जाएगा, ऐसे करके। समझ आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? बिल्कुल। और यहाँ से फिर एक एंड निकालेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये मेरा ए बी हुआ था और ये मेरा कितना हो जाएगा ए बी और ये सी कॉम्प्लीमेंट। बात समझ आ गया। फिर बी सी चाहिए तो फिर अपने से लिख दो बी और सी तुरंत से, और फिर ये ऐसा बना दो। बात समझ आ क्या बोले? हाँ जी बिल्कुल। तो ये मेरा बी सी हो गया। समझ में आ गया होगा मैं क्या बोल रहा हूँ। अब ये तीनों चीज जो है A B, A B C complement और बी सी, ये तीनों को क्या करना है, ऐड करना है, प्लस करना है ना। तो प्लस मतलब क्या, और, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये सबको अगर जोड़ना है तो पक्का हमें क्या चाहिए होगा, जल्दी बताओ, तीन इनपुट वाला एक और ऑपरेटर चाहिए होगा। क्या चाहिए होगा, एक आगे और ऑपरेटर, समझ में आ गया। तो इसका इनपुट यहाँ पे डाल दो ऐसे कुछ करके, फिर ये डाल दो यहाँ पे, और फिर ये जो चीज है थोड़ा सा सही से बनाओगे आप, ठीक है, वेल, तो ये ऐसे डाल दो। मैटर समझ आ गया, बिल्कुल समझ में आना चाहिए। देखो मैं बार बार बोल रहा हूँ कि थोड़ा सा इसको खूबसूरत बनाना है, और वो बनाने का सबसे बेस्ट तरीका ये है कि आप यहाँ से पहले तीन निकाल लो, ऐसे हो गया। चलो ये इस तरीके से ले जाओ, बढ़िया, एक नंबर हो गया। बात आपको समझ आ रहा होगा। तो मैंने यहाँ पे क्या करा, अलग अलग ले लिया ये ए बी, और फिर से अगर बी कहीं पे चाहिए तो फिर से मैंने ऐसा ले लिया। समझो बात को मैं क्या बोल रहा हूँ, लेकिन प्रैक्टिकली मैं बोलूंगा ड्रॉ करने जाना तो ऐसा नहीं होता है, वो एक ही ए बी सी होगा, वहीं से तुम्हें खींच खींच के लाने पड़ेंगे, लेकिन वो बहुत गंदा दिख रहा था, तुमने देखा भी, समझ आ रहा है क्या? फिर बहुत दूर में लेना पड़ेगा और फिर ऐसे से लेना पड़ेगा। बात समझ आ रहा है क्या? बिल्कुल। तो कोई दिक्कत नहीं है अगर हम ऐसे भी बनाए तो, राइट। समझ में आ रहा होगा, समझ में आ रहा होगा। तो ये क्या हो जाएगा जी, जल्दी बताओ। यहाँ पे क्या जा रहा है, ए बी जा रहा है। यहाँ पे क्या जा रहा है, ए बी सी कॉम्प्लीमेंट जा रहा है। यहाँ पे क्या जा रहा है, बी सी जा रहा है। और ये जो है ये OR Gate जो है हमारा क्या कर देगा, तीनों को जोड़ देगा। तो आउटपुट क्या निकलेगा, A B plus A B C complement plus B C. कितने लोगों को ये बात बहुत ही शानदार तरीके से आ गया कि हाँ भैया ऐसा कोई भी एक्सप्रेशन दोगे ना अभी हम बना देंगे, इसका सर्किट हम डिजाइन कर देंगे। एक ही में हमें कंफर्ट लग गया, जल्दी बताओगे, कंफर्टेबल फील हो गया, समझ में आ गया अच्छे तरीके से, समझ में आ गया अच्छे तरीके से, कोई दिक्कत ही नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत ही नहीं है। कंफर्म करोगे जल्दी जल्दी फटाफट से। अब भैया भैया इसका Truth Table वो बनाना है ना, वही तो मैंने देखो कैसे बनाएंगे। हाँ सुनोगे सुनोगे ध्यान से ध्यान से ध्यान से ध्यान से, कैसे इसका Truth Table बनेगा, ये बहुत मैटर करने वाला है। लिसन लिसन बढ़िया से, हाँ बढ़िया से। ये नंबर ऑफ कॉलम्स कितने बनेंगे पहले ये डिसाइड करना हो, ठीक है, अच्छे से सुनो। पहले हम बनाएंगे तीन इनपुट है ना, पहले सुन लो ध्यान से रे, इधर देखोगे तीन इनपुट हैं। कैसे पता लगा था, क्योंकि ये पूरे में देखना है कि एबीसी कैटो दिख रहा है, मैं बार बार कह रहा हूं एबीसी कैटो है, पहले ये समझ लो। एबीसीडी कैटो है तो तीन तो है, तो ए बी और सी कितने बनेंगे कॉम्बिनेशन तुम्हें समझ आ गया, जीरो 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 चार एक एक एक, समझ आ रहा है ना, बहुत ही सही।
Zero zero one one zero zero one one zero one zero one zero one zero one. और मैं बोल रहा हूँ कि कंफ्यूजन होगा अगर ऐसा नहीं करोगे तो, बहुत भारी कंफ्यूजन होता है, ठीक है। इसलिए ये चीज़ जरूर कर लेना, क्योंकि मेरे जैसे भी से भी मिस्टेक हो जाता है ये, और ये वहाँ पे है, ठीक है। वेल तो ऐसे करके तुम कर लोगे, है ना। मैं ये बात बोल रहा हूँ, अब जरा ध्यान से सुनना, बढ़िया से सुनोगे। पहला जो हमें चाहिए वो क्या चाहिए, ए बी। तो हम क्या करेंगे, पहला एक कॉलम बनाएंगे किसका, ए बी का। समझो, बहुत ही प्यार से मैं समझा रहा हूँ, ऐसे ही तुम्हें करना है, right, okay fine. A B का तुम पहले एक कॉलम बनाओगे। ए बी का कॉलम कैसे बनाएंगे, तो ये रहा मेरा ए और ये रहा मेरा बी, ये दोनों में हम एंड लगाएंगे। क्या लगाएंगे, एंड। एंड में क्या होता है पता है ना तुम्हें, एंड में क्या होता है पता है तुम्हें, अरे पता है कि नहीं, स्क्रीन की ओर देखो मैं क्या बोल रहा हूँ। एंड में क्या होता है पता है तुम्हें, हाँ जी बिल्कुल पता है। दोनों वैल्यू अगर बनोगे तभी बनाएगा, तो जीरो देना है, फटाफट से दे दो। ये दोनों कॉलम को देख के यहाँ पे आउटपुट लगाते जल्दी जल्दी। ये जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये वन और फिर ये वन। समझ में आ गया होगा। अब हम बनाने जा रहे हैं ए बी सी कॉम्प्लीमेंट का। सी कॉम्प्लीमेंट पहले हमें निकालना पड़ेगा, तो पहले आप सी कॉम्प्लीमेंट निकाल लो। क्या मैं बोल रहा हूँ बात आ रहा है? हाँ जी बिल्कुल, पहले सी कॉम्प्लीमेंट निकालना पड़ेगा, क्योंकि हमें वो तीनों कॉलम में फिर ए बी और सी कॉम्प्लीमेंट में फिर क्या लगा देना है, एंड लगा देना है। तो पहले हमें सी कॉम्प्लीमेंट निकालना पड़ेगा। तो सी कॉम्प्लीमेंट पहले निकालेंगे, तो सी का सी कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, उल्टा कर देंगे। तो जीरो है तो वन, वन है तो जीरो। बात समझ गए? एक्चुअली मैं जीरो वन जीरो वन था तो मैं उल्टा कर देता हूँ, जीरो है तो वन, वन है तो zero, one zero one zero. Complement का मतलब यही होता है ना जी, बिल्कुल समझ आना चाहिए। उसके बाद हम बना रहे होंगे, अब हम बना पाएंगे एबीसी कॉम्प्लीमेंट को। ध्यान से देखोगे, अरे ध्यान से देखोगे, एबीसी कॉम्प्लीमेंट हम बनाने जा रहे हैं। मैटर को समझो मैं क्या बोल रहा हूँ। एबीसी कॉम्प्लीमेंट कैसे बनेगा, अरे एबीसी कॉम्प्लीमेंट कैसे बनेगा भैया, कैसे बनेगा, अरे कैसे नहीं बनेगा, क्या करना है तुम्हें जल्दी बताओ। ए को पकड़ना है, बी को पकड़ना है और सी कॉम्प्लीमेंट कहाँ गया, यहाँ। ये तीनों में क्या लगाना है, एंड लगाना है। एंड है ना, बीच में क्या है, डॉट है। तो क्या होगा, तीनों में जब वन होगा तभी वन लगाएंगे। तो देख लो कि तीनों में वन कहाँ पे है। तो एक बात तो ध्यान से सुन लो पहले, एबीसी कॉम्प्लीमेंट तो यहाँ से यहाँ तक तो होना नहीं वन, बात समझ गए, यहाँ से यहाँ तक तो सब जीरो होगा, क्यों, क्योंकि ये में सब में जीरो है। तो फटाफट से जीरो लगा दो, कॉमन सेंस भी लगाना है। आ, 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 यहाँ पे नहीं, यहाँ पे नहीं, ठीक है, लेकिन इसमें भी जीरो था, यहाँ पे बी में देखो, यहाँ पे बी में और दोनों में यहाँ पे बी में जीरो है, तो फिर यहाँ पे जीरो हो जाएगा। बात समझ रहा है कि कोई एक भी ये नहीं होना चाहिए। अब जरा इसमें देखते हैं, वन वन और सी कॉम्प्लीमेंट टिंग, ओके, सो यहाँ पे कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, क्योंकि सब वन है। यहाँ पे ध्यान से देखो वन वन और ये तो सी कॉम्प्लीमेंट जीरो है, तो कितना हो जाएगा, जीरो। मस्त, एक नंबर, फर्स्ट क्लास। हमें ये बातें समझ में आ रहे हैं, राइट, हमें ये बातें समझ में आ रहे हैं। अब हमारा एबीसी कॉम्प्लीमेंट क्लियर हो गया, एबीसी कॉम्प्लीमेंट क्लियर हो गया, एबी कॉम्प्लीमेंट सॉरी एबी हमने बना दिया। देखो ध्यान से, एबी हमारा डन हो चुका है और एबीसी कॉम्प्लीमेंट भी हमारा डन हो चुका है।
ओके, सो अब जो हम लोग बना रहे होंगे वो किसका बना रहे होंगे जल्दी बताओ, बी सी का, राइट। तो क्या करेंगे, बी और सी में क्या लगा देंगे, एन लगा देंगे। ये दोनों कॉलम में हमें एन लगाने हैं, तो यहाँ पे हम बी सी बना रहे होंगे, ठीक है। वेल क्या कहता है, दोनों वैल्यू वन होना चाहिए, तो पहले वही देख लो कि दोनों वन किसमें है, एक तो इसमें है, ठीक है, और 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 सबसे लास्ट वाला में, ठीक है, बाकी सब क्या होगा जीरो। देखो बहुत ध्यान से देखना है, ठीक है, बहुत ध्यान से चेक करना है इस चीज को, राइट। ओके फाइन, हो गया ये, बहुत ही सही। अब उसके बाद अरे ध्यान से सुनो, अब हमारा फाइनल कहानी पे हम पहुंच चुके हैं। हमें जो देना है वो किसका आउटपुट देना जल्दी बताओ, A B plus A B C complement plus B C. समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? अरे समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? चलो तो क्या करेंगे जल्दी बताओ, क्या करेंगे? अरे भैया कुछ नहीं करना है, देखना है ए बी कहाँ है, ये रहा ए बी, देखना है ए बी सी कॉम्प्लीमेंट का है, ये रहा ए बी सी कॉम्प्लीमेंट, और देखना है बी सी कहाँ है, ये रहा। ये तीनों में क्या लगा देने हैं, और क्या लगा देने हैं, और मतलब कोई एक भी वैल्यू अगर वन होगा, अरे और है ना बीच में, देखो ना सब, ये तीनों कॉलम में और लगाना है, कोई एक भी वैल्यू अगर वन होगा तो आउटपुट क्या लगाना है, वन। कैसे हमें पता लगा कि कोई एक में भी वन? दोनों तरीके से हम समझ सकते हैं, यहाँ पे प्लस लगा हुआ है या फिर Logic Gate भी देख लो, बस मारा है क्या, Logic Gate भी देख लो, राइट। ओके बहुत ही सही, बहुत ही सही, उम्दा, एक नंबर, फर्स्ट क्लास। लिसन, समझेंगे बात को, कोई एक भी वैल्यू अगर वन होगा, हाँ मुझे दिख गया, आ, आ, ये जीरो है, ये भी जीरो है, ये भी जीरो है, तो कितना आएगा जीरो। कोई एक भी वैल्यू वन दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा है। इसमें दिख रहा, दिख रहा है क्या?
नीचे भैया, नीचे तरफ।
नहीं, वो एक एक करके देखते जाओ ना। फिर इसमें अगर हम देखें तो दिख रहा है, राइट, बढ़िया से देखोगे, है ना, मैंने कहा बढ़िया से देखोगे। फिर अगर हम, हम इसमें देखें जीरो जीरो जीरो, ऐसे एक एक करके देखो, हाँ। फिर यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो जीरो, क्योंकि गलती होने का चांसेस इसमें बहुत ज्यादा रहता है, है ना, आ, नजर हटी और दुर्घटना घटी, समझ गए कि नहीं? तो ये जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, राइट। और हम नहीं चाहेंगे कि इतना ईजी में गलत करें, इतना ईजी चीज में हम गलत नहीं करना चाहेंगे, बात को समझो मैं क्या बोल रहा हूँ, थोड़ा सावधानी बरतेंगे और सही सही करेंगे, है ना। एक भी वन तो वन आएगा, यहाँ पे भी वन है तो वन आएगा। समझ में आ गया? समझ में आ गया क्या? अब मैं आपको बताता हूँ इसका मीनिंग, सुनो के ध्यान से, समझ में आ गया होगा, इसका मीनिंग मैं बताता हूँ, ध्यान से सुनना।
जी भैया।
अगर मैं, अगर मैं इसको मैं बताता हूँ, ठीक है, इस, इस कॉम्बिनेशन को समझो। अगर मैं ए में वन डाला, अगर मैं ए में क्या डाला वन, तो ए में मैं वन डाल रहा हूं, ठीक है, क्योंकि ये सब सेम ही है, इस बात को समझ में आना चाहिए आपको। और बी में मैं क्या डाल रहा हूं वन, बी में भी मैं क्या डाल रहा हूं वन, हाँ जी बिल्कुल ठीक है। वेल मतलब ए और बी मैंने दोनों स्विच को क्या करा, ऑन करा है।
और at the same time C को मैंने क्या करा है, जीरो। सी को मैंने क्या कर दिया है, जीरो। बात समझ आ गया? तो इस केस में, इस केस में हमारा जो फाइनल आउटपुट है वो वन है। मतलब अगर हमने यहाँ पे एक एलईडी लगा रखा है इस जगह पे तो आउटपुट क्या आएगा, वन आएगा। चलो एक काम करते हैं ना, मजा आ जाएगा, वेरीफाई कर लेते हैं, वेरीफाई कर लेते हैं। हाँ सुनो करे, अरे देखो ना, मैं हमेशा बोलता हूँ कि चीजों को समझना है, रटना नहीं है, right? Okay fine. One and one, यहाँ पे आउटपुट क्या आएगा, वन आएगा। जब हम यहाँ पे वन वन और ये जीरो दिए थे, जीरो वन के यहाँ पे क्या आ चुका है, वन आ चुका है, तो सब में वन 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 हो गया। बात समझ आ गया मैं क्या बोल रहा हूँ, समझो बात को। अरे ये वन हो गया, वन हो गया, और यहाँ पे क्या आ गया, वन। अब ये एंड है ना, तो आउटपुट में क्या आएगा, वन आएगा। मैटर को समझो मैं क्या बोल रहा हूँ। इसमें अगर मैं देखूँ तो वन और जीरो, यहाँ पे क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। समझ आ गया, इसमें क्या आ जाएगा, जीरो। अब यहाँ पे क्या पहुंच रहा है, यहाँ पे पहुंच रहा है वन, यहाँ पे क्या पहुंच रहा है, वन, यहाँ पे क्या पहुंच रहा है, जीरो। अब ये और लगा हुआ है, और किधर निकलेगा तो क्या होगा, कोई एक भी वैल्यू वन होगा तो आउटपुट आएगा। अरे वन है ना, एक तो वन आ गया। मजा आया, मजा आया, जल्दी से बताओगे, मजा आया, जल्दी से बताओगे। क्या हमें कोई भी एक्सप्रेशन अब दिए रहेंगे, क्या हमें कोई भी एक्सप्रेशन अब दिए रहेंगे तो हम इसका Logic Gate, Logic Gate का सर्किट और साथ साथ में उसका Truth Table.
जी भैया।
अब मैं कह रहा हूं ध्यान से सुनना, क्वेश्चन में ऐसा भी रहता है, सुनो ना मेरी बात ध्यान से, मैंने जानबूझ के एक ही क्वेश्चन में दोनों निपटा दिया। क्वेश्चन में ऐसा रहता है सिर्फ ये एक्सप्रेशन दे देगा और तुम्हें बोलेगा इसका Truth Table बनाओ, तो सिर्फ ये बनाएंगे। Logic Gate सर्किट बनाने बोले तो ये भी बना देंगे, और दोनों बनाने बोले तो दोनों बना देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। हर किसी को अगर मजे से समझ में आएगा तो चैट में दबा कर ओके लिख दो कि हाँ भैया एकदम क्रिस्टल क्लियर है। फोड़ देंगे तो जल्दी बताओ, फोड़ देंगे एकदम, आग लगा देंगे जल्दी। हाँ बहुत ईजी है तो।
भैया
हाँ हाँ बोलो बोलो, बस
जो डायग्राम बनाए हैं उसमें ए बी के बगल में वन और जीरो कैसे लिखे हैं?
ये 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 तुम बोल रहे हो ये,
हाँ भैया।
मतलब मैंने ऐसा कंसीडर करा कि हम इनपुट ये दे रहे होंगे ये वाला पैटर्न में, देखो ए का वैल्यू वन डाल रहे होंगे तो इसलिए मैंने सब जगह पे वन लिख दिया, ए की जगह पे वन, फिर ए की जगह पे वन, और फिर और कहीं है नहीं है, फिर मैं बी में डाल रहा हूँ वन, तो जहां जहां पे बी मुझे देखा था वहां वहां मैंने वन डाल दिया, यहाँ पे भी वन और यहाँ पे भी वन और फिर यहाँ पे भी वन, फिर जहां जहां सी दिख रहा है वहां जीरो डाल दो, तो यहाँ पे मैंने जीरो और यहाँ पे मैंने जीरो। मतलब मैं बस एक चेक करना चाह रहा था कि ये Truth Table मेरा सही है कि नहीं। तो अगर मैं इस पैटर्न में इनपुट डालता हूं वन वन जीरो तो आउटपुट कितना आना चाहिए, वन आना चाहिए। मैं इस चीज को वेरीफाई कर रहा था यहां से, मतलब सर्किट से। तो वही चीज मैंने देखा, जब वन वन हुआ तो यहाँ पे वन आ गया, वन वन और ये जीरो डाले थे सी में, सी कॉम्प्लीमेंट कन्वर्ट होकर के यहाँ पे वन आया, तो अब यहाँ पे वन है, यहाँ पे भी वन है, यहाँ पे वन है, सब में वन है तो वन आएगा, क्योंकि सब वन होता है तो वन आता है। वन जीरो है तो जीरो आएगा, और अब ये वन यहाँ गया, ये वन यहाँ गया, ये जीरो यहाँ गया, अब और लगा हुआ है और में कोई एक भी वन होता है तो वन आता है, तो हाँ दो वन है तो यहाँ पे तो वन आने हैं। आप सुनाएगा उसे मैं क्या बोल रहा हूँ, क्लियर है क्या? कंफर्म करोगे, क्लियर है क्या?
हाँ भैया।
चलो बहुत ही सही, उम्दा, एक नंबर फर्स्ट क्लास, ठीक है। अब क्या नहीं किया है, जैसे ऐसे देगा सीधा सीधा, समझो ना, अरे समझो, तुम्हारे jac board में काफी इजी आए हुए हैं, बस आ गया। मैं तुम्हें एक पीडीएफ दूंगा, ठीक है। अगर यूट्यूब, ये वीडियो एक्चुअली में यूट्यूब में अपलोड होने वाला है, ओके, अपने दोस्तों में शेयर मार देना, जो भी नहीं पढ़े पढ़ लेंगे, राइट। सो डिस्क्रिप्शन में मैं वो पीडीएफ अंकित बना के तुम वो जितना भी है ना तुम्हारा प्रीवियस पांच सात साल का जितना भी आया हुआ है jac board में, बात समझ रहे क्या, ऐसा टाइप का क्वेश्चन जिसमें एक्सप्रेशन दिया रहेगा, देखना एक्सप्रेशन दिया होगा और उसका Logic Gate, और तुम शर्मा वर्मा अगर बना रहे हो तो उसमें क्वेश्चन है वैसे बहुत सारे, ठीक है, बट मैं बोलूंगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लो, कंफर्टेबल फील आएगा। एक्सप्रेशन दिया होगा और उसका Logic Gate सर्किट डिजाइन करना होगा, ठीक है, एक टाइप का ऐसा क्वेश्चन होगा, उन सबको क्रॉप करके, और फिर एक टाइप का क्वेश्चन ये भी होगा कि एक्सप्रेशन दिया होगा उसका Logic Gate सर्किट बनाना होगा, या हो सकता है उसका Truth Table डायरेक्शन बनाना होगा। ये एक्सप्रेशन दे दिया और इसका Truth Table बनाना है, मतलब इस तरीके से पास मारेगा। एक तरह का क्वेश्चन ये होगा। एक तरह का क्वेश्चन होगा कि Logic Gate दिया रहेगा, मतलब डिजाइन दिया रहेगा, मतलब सर्किट का डिजाइन दिया रहेगा, सर्किट दिया रहेगा और उसको तुमको सॉल्व करके एक्सप्रेशन निकालना है और फिर उस एक्सप्रेशन से तुम आराम से Truth Table भी बना सकते हो और बनाने के लिए पूछा गया तो काफी आसानी चीजें आपको समझ में आ रही होंगी, ठीक है। तो वो सारे क्वेश्चन को कलेक्ट करके अंकित एक पीडीएफ तुम्हारे पास हो सकता है शायद बना हुआ है, या बना करके आ, दे देना मेरे को, मैं अपलोड कर दूंगा, ठीक है। वेल
जी।
या शर्मा या वर्मा में तो है ही, आ, ठीक है, मैं बोलूंगा जैसा वैसे करना, ठीक है।
के नहीं गई।
आ, शर्मा वर्मा में भी है, लोग जाकर के ना प्रैक्टिस मार सकते हैं वहां से भी।
भैया।
चलो बहुत ही सही। या बहुत सारे, मतलब वो जो मैंने तुम्हें एक दिया हुआ है, जो दो पेज मैंने क्लिक करके सुनीता अरोड़ा से, तो वो से भी, उससे भी लेकर के लोग प्रैक्टिस मार सकते हैं, उसमें भी एनफ क्वेश्चन है, राइट, ओके फाइन। चलो मैं एक और आ, बताता हूँ, एक क्वेश्चन ऐसा है, सीन यहाँ पे ये है, सीन यहाँ पे ये है कि इसका Truth Table बनाने हैं। मैं फिर से कह रहा हूँ कि हो सकता है इसका Truth Table बना करके बोलता कि इसका Logic Gate सर्किट भी डिजाइन करो, ऐसा भी हो सकता था कि Logic Gate सर्किट बनाओ और साथ साथ में Truth Table भी बनाओ, बात समझ गए, दोनों चीजें हो सकते थे। मैं उम्मीद करता हूँ कि तुरंत से तुम बना लोगे। कितना वेरिएबल दिख रहा है हमें, एक्स वाई जेड तीन दिख रहा है, तो फटाफट से इसको तो बना ही सकते हैं, आराम से बना सकते हैं। एक्स वाई जेड तीन वेरिएबल है। मैं पहले इसका Logic Gate सर्किट बना सकता हूँ। एक्स वाई, एक्स वाई से क्या आएगा, AND Gate, है ना, तो ये हो गया एक्स वाई। उसके बाद वाई जेड, वाई और ये जेड कॉम्प्लीमेंट है, ध्यान रहे जेड कॉम्प्लीमेंट, तो जेड से पहले क्या निकालेंगे, जेड कॉम्प्लीमेंट, तो ये निकल गया जेड कॉम्प्लीमेंट, और ये सीधा वाई, ये दोनों को मिला करके, मैंने कहा ये दोनों को मिला करके हम क्या लगाएंगे, एंड लगा देंगे, ये हो गया, बहुत ही सही, क्योंकि ये वाई और यहाँ पे क्या रहा जेड कॉम्प्लीमेंट, तो ये रहा जेड कॉम्प्लीमेंट हो गया। उसके बाद X complement Z complement, X complement और जेड कॉम्प्लीमेंट, तो एक्स कॉम्प्लीमेंट डायरेक्ट नहीं ले सकते हम, जो ले रहे होंगे एक्स ले रहे होंगे, एक्स से एक्स कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे, तो एक्स से एक्स कॉम्प्लीमेंट निकालें और फिर तुम्हारा क्या है, जेड है, और जेड से जेड कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे, समझो बात को, ठीक है। अभी तुम्हारा वो चीज अगर हम बताने लग गए तो ये डिसकंटिन्यू हो जाएगा, मतलब कंटिन्यूटी ब्रेक हो जाएगा। मैटर समझ क्या, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि एक फ्लो में चलने दो चीजों को। तो ये जो है एक्स कॉम्प्लीमेंट और Z complement, right, X complement और जेड कॉम्प्लीमेंट, इन दोनों में क्या लगाना है, इन दोनों में एंड लगाना है। क्या लगाना है इसमें, एंड लगाना है। तो ये एक्स कॉम्प्लीमेंट जेड कॉम्प्लीमेंट हो गया, ये बात है, बहुत ही सही। अब दोनों को क्या करना है, जोड़ना है। देखो Truth Table बनाने थे, ये बनाना नहीं था, बट मैं फिर भी सिखा रहा हूँ, ठीक है। अब ये दोनों को क्या करना है, जोड़ देना है। ये दोनों को क्या करना है, जोड़ देना है। मैटर समझ गया, बिल्कुल जोड़ देना है। तो हमें OR Gate लगाना है, क्या लगाना है, OR Gate. तो ये चीज डायरेक्ट कनेक्ट हो जाएगा, बात समझ गया, बिल्कुल। ये यहाँ गया और फिर ये यहाँ गया, समझ में आ रहे होंगे, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ कि एक्स वाई हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एक्स वाई आ रहा था, फिर यहाँ पे वाई जेड कॉम्प्लीमेंट आ रहा था, तो प्लस वाई जेड कॉम्प्लीमेंट और प्लस फिर यहाँ पे क्या, ये एक्स कॉम्प्लीमेंट वाई कॉम्प्लीमेंट आ रहा था, तो ये एक्स कॉम्प्लीमेंट वाई कॉम्प्लीमेंट हो गया। मस्त, एक नंबर फर्स्ट क्लास बना दिया हमने इसका सर्किट, राइट। अब इसका Truth Table बनाना है, इसका Truth Table बनाना है, काफी आसान है, काफी आसान है। मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ कि आप बना लोगे, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ कि आप बना ही लोगे। तो ये एक्स हो गया, तीन इनपुट ना, वाई हो गया और जेड हो गया। पहले ये बना लेना, ठीक है। कॉम्बिनेशन क्या होगा पता है तुम्हें, चार जीरो चार वन, दो जीरो दो one, zero one zero one, ठीक है, हो गया। उसके बाद पहले एक्स वाई निकालोगे, हाँ एक्स वाई पहले निकालोगे, एक्स वाई कैसे निकालोगे, एक्स और वाई से एक्स वाई निकालोगे। फिर हमें चाहिए क्या, वाई जेड कॉम्प्लीमेंट, तो पहले जेड कॉम्प्लीमेंट निकाल लेना पड़ेगा और तब जाकर के वाई और जेड कॉम्प्लीमेंट वाला जो पहले जेड कॉम्प्लीमेंट निकालोगे, ठीक है। और फिर क्या निकालेंगे, वाई जेड कॉम्प्लीमेंट, ये जो हमारा वाई है और ये जो हमारा जेड कॉम्प्लीमेंट, उससे वाई जेड कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे। जब वाई जेड कॉम्प्लीमेंट निकल जाएगा, बात को समझोगे मैं क्या बोल रहा हूँ, जब वाई जेड कॉम्प्लीमेंट हम निकालेंगे तो एक्स कॉम्प्लीमेंट वाई कॉम्प्लीमेंट, तो एक्स दिया गया है, एक्स कॉम्प्लीमेंट हम निकालेंगे, फिर वाई कॉम्प्लीमेंट हम निकालेंगे, बात समझ गया। और फिर हम क्या निकालेंगे जल्दी बताओ, एक्स कॉम्प्लीमेंट वाई कॉम्प्लीमेंट, मतलब इन दोनों में हम एंड लगा देंगे। क्लियर है बातें? जब हो जाएगा उसके बाद हम लास्ट में एक कॉलम और बनाएंगे, एक कॉलम और बनाएंगे और उसमें क्या करेंगे, क्या करेंगे, एक्स वाई, मतलब ये जो मेरा बना होगा और फिर मेरा वाई जेड कॉम्प्लीमेंट ये जो मेरा बना होगा और फिर मेरा एक्स कॉम्प्लीमेंट वाई कॉम्प्लीमेंट ये जो बना होगा, ये तीनों में हम क्या लगा रहे होंगे, और लगा रहे होंगे। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे होंगे, लिख देंगे X Y plus Y Z complement plus X complement Y complement. बात हमारे में क्या बोल रहा हूँ, बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पे क्या करना है, अरे यहाँ पे क्या करना है, ये तीनों में, तीनों में देखना है, ये तीनों कॉलम में देखना है, कोई एक भी वैल्यू अगर वन होगा तो यहाँ पे वन चिपका देना है और नहीं तो जीरो चिपकाना है। मस्त, एक नंबर। कितने लोग बोलते हो कि हाँ भी बना लेंगे, जल्दी बताओ। अरे कितने लोग बोलते हो हाँ भी बना लेंगे, बना लेंगे, जल्दी बताओ जल्दी। अभी क्वेश्चन वेश्चन नहीं भेजना है, बार बार मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। वो इसलिए क्योंकि मैं चाह रहा हूँ कि एक बार कंटेंट पहले खत्म किया जाए। बात को समझो, तुम जो डाउट भेजती भी हो ना वो इससे रिलेटेड नहीं होता है। मैं हमेशा बोलता हूँ कि डाउट जब भी भेजो ना तो जो मैं पढ़ा रहा हूँ उससे रिलेटेड तुम आगे का भेजने लगते हो। बात समझ रहे क्या? जब मैंने वो पढ़ाया ही नहीं तो वो डाउट कैसे तुम्हारा क्लियर होगा? वेट करो ना, वो कंटेंट पहले खत्म होगा तब तो समझ में आएगा।
वो मैंने पढ़ाया ही नहीं अभी, sum of product, product of sum, ये सब चीजें, बात समझ रहे हैं? S O P P O S. अब तुम के मैप का भी डाउट भेजोगे, फिर मैं के मैप बना बताने लगूंगा, फिर मैं वापस से यहाँ पे आऊंगा, ऐसा नहीं होता है। बात समझ रहे क्या? आ रहे हैं ना सब चीज पे। चलो वेल, तो ये पूरा बात समझ आ गया, राइट। अब एक तरह का क्वेश्चन क्या आता है, जरा ध्यान से सुनोगे। एक तरह का क्वेश्चन ये आता है कि तुमको एक सर्किट दे देगा, मैंने क्या कहा, तुम्हें एक सर्किट दे दिया जाएगा और उसका एक्सप्रेशन तुम्हें पूछा जा रहा होगा, उसका एक्सप्रेशन तुम्हें पूछा जा रहा होगा, राइट। देखो ध्यान से सुनना, ऐसा लिखा रहेगा, ये ए ये बी, कुछ इस प्रकार से दे देंगे, बहुत बढ़िया से समझना, बहुत बढ़िया से समझना, ठीक है, कुछ इस प्रकार से। और ये है सी, नहीं ये बी है मेरा और ये मेरा सी है, बी से बी कॉम्प्लीमेंट यहाँ पे है, और ये चीजें ऐसे क्या हैं, और फिर ये ऐसा आ रहा होगा, ठीक है, और फिर ए ऐसे कुछ, और फिर ये सी। बात को समझना अच्छे तरीके से, ओके। और ये जो चीजें हैं, ये जो चीजें हैं, मैटर को समझो मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। इसको मिला करके एक और ऐसे लगाया गया, ठीक है, बहुत ही सही। एक ऐसा सर्किट दे दिया तुम्हें, एक ऐसा सर्किट दे दिया है, तुम्हें पूछेगा कि इसका बुलियन एक्सप्रेशन फाइंड करो। हाँ, क्वेश्चन में रहेगा कि एक सर्किट दिया हुआ है, इसका बुलियन एक्सप्रेशन फाइंड करो, ऐसा क्वेश्चन है बहुत सारे, ठीक है, बुलियन एक्सप्रेशन फाइंड करो। तो बहुत आराम है, मैंने कहा बहुत आराम है, सुनो कैसे। ये ए बी, इसका आउटपुट क्या आएगा, एक एक स्टेप पे चलो, ए बी निकलेगा यहाँ से आउटपुट, यहाँ पे क्या निकलेगा, या बी है, यहाँ पे बी कॉम्प्लीमेंट आएगा, और यहाँ पे क्या आएगा जी, यहाँ पे सी आएगा। तो कितना आ जाएगा ये बी कॉम्प्लीमेंट सी, नहीं ये और है, बात समझ आ गया बिल्कुल। तो ये कितना हो जाएगा, बी कॉम्प्लीमेंट प्लस सी हो जाएगा, आपको समझेंगे अच्छे तरीके से, प्लस सी हो जाएगा। यहाँ पे ये ए कॉम्प्लीमेंट होगा और ये सी, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा ए कॉम्प्लीमेंट सी, क्योंकि एंड है। अब मैटर को समझना ज्यादा ध्यान से, ठीक है, मैंने कहा ध्यान से समझना। यहाँ पे और है, तो ये मतलब A B plus A B plus ये पूरा, तो ये मतलब बी कॉम्प्लीमेंट प्लस सी, इसको ब्रैकेट में रखोगे क्योंकि ये पूरा एक है, बात समझ रहे क्या। और फिर प्लस क्या, ये ए कॉम्प्लीमेंट सी, बात आपको सुना रहा होगा, ये एक, ये दूसरा और ये तीसरा, बन गया इसका सर्किट, मतलब सॉरी इसका एक्सप्रेशन पता लग गया, बात समझ रहे क्या। तो इसका जो एक्सप्रेशन होगा वो ये होगा, बात समझ रहे क्या, बिल्कुल आपको समझ में आने ही चाहिए कि इसका एक्सप्रेशन मैंने कैसे लिखा। अब इस चीज का हम Truth Table भी अगर बनाने बोले तो बना सकते हैं, क्योंकि एक्सप्रेशन का Truth Table में बनाने आता है। अरे बनाने आता है कि नहीं आता है, बिल्कुल आता है भैया। और मैं एक बात आपको बताना चाहूंगा, जरा ध्यान से सुन लो, जरा ध्यान से सुन ही लो। ये ए है मेरा और ये मेरा बी है, हमें पता है कि तीन इनपुट है। अगर तुम्हें लग रहा है कि इन तीनों में से किसी का भी कॉम्प्लीमेंट निकालने हैं, जरूरत पड़ेगा ही, तो पहले ही निकाल लो। जैसे मुझे दिख रहा है कि ए कॉम्प्लीमेंट और बी कॉम्प्लीमेंट कहीं कहीं निकालना पड़ेगा, तुरंत से ए कॉम्प्लीमेंट और बी कॉम्प्लीमेंट निकाल लो, थोड़ा कचरा कम होगा। बात समझ रहे क्या, मतलब थोड़ा चीजें सिस्टमेटिक ढंग से दिख रहे होंगे, मतलब कॉलम इधर उधर नहीं होगा, राइट। तो ये एक दो तीन चार, फिर वन टू थ्री फोर ऐसा कर लेना, ठीक है। ये दो जीरो दो वन ऐसे जाओगे, फिर जीरो वन, ये जीरो वन ऐसा जाओगे। ए कॉम्प्लीमेंट निकालोगे तो एक जस्ट बढ़ दो, one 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 one, B complement वन वन और ये ज़ीरो ज़ीरो। बस हमारे क्या सेम कॉम्प्लीमेंट की ज़रूरत नहीं है। फिर क्या निकालेंगे हम जल्दी बताओ, पहले ए बी निकालेंगे, अब आराम होगा। बस हमारे क्या ए बी में हम एंड लगाएँगे और उसके बाद फिर ए बी के बाद क्या लगाएँगे जल्दी बताओ, ए बी के बाद क्या निकालेंगे, बी कॉम्प्लीमेंट प्लस सी, है ना, तो बी कॉम्प्लीमेंट प्लस सी। हाँ जी बिल्कुल ध्यान में रखना है इस बात को कि बी कॉम्प्लीमेंट मेरा कहाँ है यहाँ और सी मेरा कहाँ है यहाँ, दोनों में से कोई एक भी वन होगा तो वन लगाएँगे। समझो बात को, प्लस मतलब और लगाना है, राइट, ओके बहुत ही सही। अरे कर लोगे ना, आराम से कर लोगे, ओके फाइन, बहुत ही सही। उसके बाद A complement C, A complement C, तो ए कॉम्प्लीमेंट सी फिर निकालोगे। ए कॉम्प्लीमेंट कहाँ है, ए कॉम्प्लीमेंट कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, ये रहा ए कॉम्प्लीमेंट, और कहाँ है सी, ये। इन दोनों में क्या लगाएँगे, एंड लगाएँगे। दोनों में से दोनों वन होने चाहिए, दोनों वन होना चाहिए तब वन लगाएँगे। बात समझ गया, बिल्कुल, जैसे कि ये दोनों वन है तो यहाँ पे कितना आएगा, वन आएगा, ये तो जीरो आने थे, बात समझ गया, इस तरीके से हम लगा लेंगे। फिर ये कॉलम, ये कॉलम और ये कॉलम, तीनों को क्या कर देंगे जल्दी बताओ, क्या लगा देंगे, और लगा देंगे। बात समझ गया, तो ये आ जाएगा हमारा रिक्वायर्ड जो है। चलो बहुत ही सही, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत मजा आ रहा होगा, ठीक है। ये कॉलम हम फिल कर लेंगे, ये भी आपका असाइनमेंट है, ये भी काम आपका मजा आ रहा होगा, आपको सारी चीजें समझ में आ रहा होंगे कि अब चीजें चल क्या रहे हैं, ठीक है, अब चीजें क्या चल रहे हैं। देखो अभी और भी बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है, आज के लिए हम लोग इतना ही रखेंगे। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग बहुत सारे क्वेश्चंस कर रहे होंगे, मैं हिंट एटलीस्ट दे दूंगा, ठीक है, तुम खुद कर लोगे। और उसके बाद हम लोग क्या क्या अभी देखने वाले हैं, ध्यान से सुन लो। अभी हम लोग बुलियन अलजेब्रा का बहुत सारा लॉ देखने वाले हैं, नियम बुलियन अलजेब्रा, ये Logic Gate हमने पढ़ा, बात समझ गया। Logic Gate समझ रहे हो तो बुलियन अलजेब्रा बहुत इजीली तरीके से समझ में आ जाएगा, आ, मैं ऐसा उम्मीद करता हूँ, ठीक है। बहुत आराम है यार, वो भी बहुत ईजी है, तो वो देखना है। के मैप से क्वेश्चन हंड्रेड एंड टेन परसेंट, मतलब हंड्रेड एंड टेन परसेंट मतलब हर साल लगभग आ ही जाते हैं, ठीक है। तुम्हारा किस्मत ही खराब होगा तभी नहीं आएगा, नहीं तो jac board का अगर प्रीवियस पांच सात साल का क्वेश्चन अगर तुम पलट के देखो तो के मैप से क्वेश्चन आया है कुछ ना कुछ, तो फिर उसको के मैप भी पढ़ना है। बात समझ गया, हाँ जी बिल्कुल। पीओएस एसओपी पढ़ लेंगे, ठीक है। तो के मैप अभी के बाद थोड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। उसके बाद एक आता है कि बाय यूजिंग Truth Table ये इज इक्वल टू ये होगा, प्रूफ करो। बात समझ रहे क्या, तो बुलियन अलजेब्रा जब पढ़ रहे होंगे एक्चुअली में ऐसे ही बनाते हैं, जैसे ये दे देता, बात समझ रहे क्या, अभी ये पूरा पूरा ऐसे करके इक्वल टू लिख करके ऐसा कुछ एक दे देता। अब उसको सॉल्व हम लोग पढ़ेंगे आके में, डी मॉर्गन्स लॉ वगैरह भी पढ़ने हैं, तो डी मॉर्गन्स लॉ वगैरह भी काफी ईजी है, चीजें आ रहे होते हैं, बात समझ रहे क्या। तो जितना देर आज क्लास हो उतना देर में एक क्लास और लूंगा तो चीजें खत्म हो जाएंगे, और आप टेंशन ना लो, ये क्लास कल ही लूंगा, ठीक है। चलो अब किसी को कुछ बोलना है तो बोलो फटाफट से, बोलो रे, किसी को कुछ बोलना है? अभी तो तुम मैक्सिमम क्वेश्चन उड़ा दोगे, जाके देख लेना, ठीक है। मैंने कहा जाके देख लेना। अंकित समझ में आ गया मैं क्या बोला?
नहीं पूछा है भैया Truth Table में।
क्या?
देख रहे प्रीवियस ईयर में हर बार एक क्वेश्चन दिया है इसमें Truth Table में।
हाँ मैं वही कह रहा हूँ, ठीक है। चलो कि Truth Table से आने हैं तो एक बार देख लेना, यहाँ तक जितने भी मैंने बताया सब इंपॉर्टेंट है। आशुतोष इजी है,
जी बना रहे हैं।
हाँ भाई बहुत इजी।
आशुतोष इजी है, बहुत इजी है।
हाँ हाँ।
चलो समझेगा तो सब इजी है, नहीं समझे तो सब टफ है। बात समझ क्या, कंफ्यूज कर जाओगे नहीं तो बहुत। छोटू क्लियर है सब कुछ? छोटू क्लियर है सब कुछ?